उसके बाद हुआ ये कि जब बरतानवी साम्राज्य आया तो उन्होंने चार कवानीन लगाए बतदरीज तरीके से। Number one criminal tribes act one कि ख्वाजा सरा होना ही जुर्म है। Number two criminal tribes act two Khwaja सरा होना जुर्म है और ना सिर्फ जुर्म है, कोतवाल के पास सुबह शाम अटेंडेंस लगानी है, और अगर घाघरा पहनोगे, चुन्नी ढकोगे तो दस साल की कैद है, दो साल की कैद है सॉरी, और कोड़े मारे जाएंगे। फिर सेंसस एक्ट कि बर्रे-सग़ीर पाक हिंद के अंदर मर्द और औरत गिना जाएगा, ख्वाजा सरा गिना ही नहीं जाएगा। और लास्ट में द कंटेजियस डिजीज़ एक्ट कि ये जो लोग हैं इनको बीमारियाँ हैं, इनकी बीमारियों से लोगों को बीमारियाँ लगने का ख़तरा है। लंदन में हमने ऐसे देखा है, इन सबको दूर शहरों से दूर कर दो, इनको दूर दूर इनकी बस्तियों के अंदर भेजो।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं yasir janjua और आज जो हमारे गेस्ट हैं dr mehrub moiz awan, बहुत सारे पॉडकास्ट आप इससे पहले इनके देख चुके हैं और आज हम इनसे गुफ्तगू करने एबटाबाद आए हैं। अस्सलाम वालेकुम जी।
वालेकुम सलाम, कैसे हैं आप?
मैंने एबटाबाद से ही प्रोनाउंस किया है।
बिल्कुल ठीक है, वेलकम टू हज़ारा।
अच्छा जी, और आ, बड़ा अच्छा वेलकम किया जी हमें इन्होंने। और आज वेदर जो है वो बड़ा ज़बरदस्त है हज़ारा का। और अब मैं आपको जब स्टडी कर रहा था मेहरब, तो मुझे सबसे पहले आपके नाम को लेके ना मैं बड़ा कंफ्यूज था कि ये मेहरब फिर मोइज़ तो ये क्या है। तो वैसे तो आप बहुत जगहों पे बता चुके हैं, तो इसको पहले ना थोड़ा सा क्लियर करें फिर हम आगे चलते हैं।
सो, मेरा पैदाइशी name was Mohammad Moiz Awan and वो मैट्रिक तक पहुंचते पहुंचते फिर आपको पता है ना वो दो नाम तीन नाम कट के दो नाम हो गए। मेरा कभी नेम चेंज का इतनी ख्वाहिश नहीं थी, मेरे वो वाली कभी गोल्स नहीं थे कि ट्रांजिशन करना है तो लड़की बनना है और लड़कियों वाला नाम होना चाहिए। सो, मेहरब भी एक बहुत जेंडर न्यूट्रल नेम है एक्चुअली, ये बहुत थोड़े अफराद का नाम होता है और ये मैन वुमेन दोनों में से किसी का भी नाम हो सकता है। तो मैं बैठी मैंने सोचा कि अगर मैं एक औरत होती तो मुझे अपना नाम क्या पसंद होता, एंड I was like मुझे ना ये पुराने नाम बड़े पसंद हैं, जैसे मेहरुन्निसा।
अच्छा,
मुझे इस तरह के बहुत ज़ेबुन, मुझे वाले नाम बहुत अच्छे लगते हैं। मुझे हमारे लोकल नाम बड़े पसंद हैं, पश्तो के नाम मुझे बड़े पसंद हैं, बड़े खूबसूरत नाम होते हैं पश्तो के। स्पुगमई एक नाम है, इट मीन्स मून, स्पुगमई।
स्पुक स्पुक स्पुक
आप लोगों ने मलाला सुना होगा, Malala is no name, it's Malalai, Gulalai.
हाँ मना, अच्छा।
So ये नाम बड़े खूबसूरत हैं, लेकिन मेहरुन्निसा में निसा आता है और निसा औरत है, तो मैंने कहा ये नाम मुझे सूट नहीं करेगा क्योंकि मैं ख्वाजा सरा हूँ, औरत तो मैं हूँ नहीं। लेकिन महर का लफ्ज़ मुझे बड़ा पसंद आया, मैं महर को लेके बैठ गई। और मैं कभी किसी चीज़ को लेके बैठ जाऊँ ना तो फिर मैं बैठ जाती होती हूँ, फिर मुझे ना वक्त की खबर रहती है, ना खाने की खबर रहती है, ना बैतुल खला की खबर रहती है, फिर मैं बस कुछ घंटे में डूब जाती हूँ उस चीज़ में। फिर मैं महर के लफ्ज़ को लेके बैठ गई और पता नहीं कहाँ कहाँ से कहाँ मैं घुसती गई। मैं कोई अपनी कॉलेज की एंटिक्विटीज़ की लाइब्रेरी में भी घुस गई, मैंने पर्शियन की किताबें जिनकी स्कैंड कॉपीज़ पड़ी हुई थी मैंने वो निकाल दी। मैंने महर से चांद के रूट वर्ड पे पहुँची, फिर उस महर का वर्ड आगे और कल्चर्स में किस तरीके से इस्तेमाल हुआ है ज़बानों में, वहाँ से करते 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 मैंने कहा you know what, इसके आगे बे लगा के महरब का नाम बना के देखते हैं। मैंने जब महरब का नाम बनाया और उसको मैंने लिंग्विस्टिक्स के टेस्ट से गुजारा तो वो बिल्कुल वैलिड वर्ड था। और इसका मतलब बेसिकली ये बनता है कि एक ऐसी शय या एक ऐसी डेकोरेटिव चीज़ जो कि एक अशरफ चीज़ को उसका शर्फ बख्शती है। तो जैसे मस्जिद के गुंबद पे जो बिल्कुल टॉप पे एक चांद होता है, वो महरब है, एक डेकोरेटिव आइटम जो कि एक प्रिस्टीन चीज़ को, एक रॉयल चीज़ को, एक प्रेशस चीज़ को, एक पायस चीज़ को वो बनाता है।
हाँ।
मस्जिद में जो आ, हमारे पास जहाँ पे एक इमाम खिताबत करते हैं, वो जो एक सीट होती है उसके पीछे पे जो डेकोरेटिव आइटम होता है पूरे का पूरा, दैट इज़ आल्सो अ महरब।
ओके।
और जो एक क्राउन होता है, एक ताज होता है, एक ताज तो सबसे बड़ा स्टोन होता है जो सामने लगाया जाता है, वो महरब होता है। सो इट्स बेसिकली, अब इसका अगर मैं आसान तर्जुमा करूँ तो I always tell the people कि it's a diamond in the crown that shines the brightest. क्योंकि अब आपको पाकिस्तान में और बाहर भी दुनिया को तो लोगों को एक ज़रा कैची सा एक देना होता है।
हाँ।
असल मतलब महरब का लेकिन बेसिकली ये है कि something that makes royalty royal.
अच्छा, ये ट्रांजिशन का जो डिसीजन है ये किस एज में किया आपने?
अच्छा, मेरी दो ट्रांजिशंस हुई हैं दिलचस्प तौर पे। एक मेरी हुई थी इक्कीस साल की स्टेज में, वो मेरी मैस्कुलिनाइजिंग थेरेपी थी, मर्दानगी की थेरेपी थी। आ, क्योंकि मैं एक, मेरी बायोलॉजी बड़ी एक न्यूट्रल बायोलॉजी थी। मेरे सेक्स हार्मोन्स जिन्हें कहा जाता है बलूगत वाले, वो कभी रिलीज़ ही नहीं हुए, बिकॉज़ वो रिलीज़ करने का जो सामान होता है बेसिकली मेरा वो सामान डिसफंक्शनल था। So I never really had high testosterone और इनफ टेस्टोस्टेरोन जितना लड़कों का रिलीज़ होता है बलूगत के टाइम पे।
हम्म।
उसका फ़ायदा भी था, नुकसान भी था।
हम्म।
फ़ायदा उसका ये हुआ कि मेरा कद लंबा हो गया। ये एक बायोलॉजिकल फैक्ट है जी।
अच्छा।
अच्छा, अगर टेस्टोस्टेरोन रिलीज़ हो ना बॉडी के अंदर तो वो बोन्स को बहुत जल्दी लंबा करता है और बहुत ही जल्दी बोन्स को घिसा भी देता है। आप समझे, आप गाड़ी के टायर को कॉन्स्टेंटली 120 की रफ्तार पे चला रहे हो तो वो भागेगी गाड़ी बहुत आगे तक जाएगी, मगर टायर जल्दी बर्न आउट हो जाएंगे।
अच्छा। हम्म।
अगर आप उसको 80 पे चलाएंगे तो गाड़ी और ज़्यादा आगे जाएगी मगर स्पीड कम होगी।
हम्म।
तो लड़कों की हाइट जल्दी बढ़ती है, जल्दी बंद हो जाती है। मैं तो मेरे ख्याल से बीस साल की उम्र तक मेरा कद लंबा होता क्या।
हम्म।
So I was four eleven at grade nine and I am five ten now. This is eleven inches, you get it? यानी कि नौ नौवीं जमात से लेके आगे तक मेरी हाइट कितनी लंबी हुई। तो ट्वेंटी वन ईयर्स की एज में, I won't get into the details of it, ये भी मैं एक दो पॉडकास्ट पे खुल्लम खुल्ला बयान करके आई हूँ कि फ़ैसला मैंने क्यों लिया था।
हम्म।
मैंने फ़ैसला लिया कि जी अब मैं ना ज़रा बॉय बनना चाहती हूँ, मुझे मर्द बनाए। और मर्द बनाने का एक ही तरीका है, टेस्टोस्टेरोन के टीके, जो कि बॉडी बिल्डर भी लगाते हैं, एथलीट भी लगाते हैं।
हम्म।
तो मुझे टेस्टो टेस्टोविरॉन नाम होता है उसका, टेस्टोविरॉन का एक टीका लगा करता था हर दो हफ्ते के बाद, और वो मुझे बहुत जल्दी उसके रिजल्ट्स आ गए थे। <clears throat> Three four weeks three weeks के बाद मेरी प्रॉपर दाढ़ी मूछें हल्की सी आना शुरू हो गई थी। सबसे पहले इधर आई, फिर इधर आई, जैसी आती है प्रॉपर बलूगत मेरी, यानी कि आप ये समझे कि इक्कीस साल की उम्र के अंदर हुई।
अच्छा। अच्छा।
और फिर छठ चौथे महीने तक फुल फिट दाढ़ी मूछें भी आ चुकी थी, मुंह पे और कमर पे दाने भी निकल गए थे, आवाज़ भी मोटी हो गई थी, और <clears throat> सही मज़े का सीन चल रहा था, लड़कियां लाइनें भी करा रही थी, यानी कि जो प्रॉपर एक सीन आपका होता है ट्वेंटी वन ईयर्स की एज में। सो वो मेरी मैस्कुलिनाइजिंग थेरेपी थी। वो एक साल तक तो ठीक गई, लेकिन उसके बाद मुझे एहसास हुआ कि ये चीज़ मेरे लिए नहीं है, क्योंकि मुझे मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम स्टार्ट हो गई। मुझे मेरी एंडोक्रिनोलॉजिस्ट ने मना किया, मुझे मेरी साइकेट्रिस्ट ने मना किया, मुझे मेरी साइकोलॉजिस्ट ने मना किया कि ये तुम गलत कर रही हो अपने साथ, ये तुम्हें करने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म। इस एज में गलत कर रही हैं या ये वैसे ही गलत था?
ट्वेंटी वन में उन्होंने बोला कि गलत नहीं, वैसे ही गलत कर रही हो, कि तुम लड़का नहीं हो,
अच्छा, अगर आप सिक्स ईयर में भी जा करती तो तब भी गलत ही था।
कि तुम गलत कर रही हो, तुम ये सूट नहीं कर रहा, बायोलॉजिकली तुम्हें सूट नहीं कर रहा, तुम्हारे हार्मोन्स लेने की वजह से तुम्हारी बाकी रिपोर्ट्स डिरेंज्ड हैं, लिपिड तुम्हारे ख़राब हो गए हैं, बॉडी में इलेक्ट्रोलाइट्स का तुम्हारा मिसबैलेंस चल रहा है, थायराइड तो मेरा function totally out of whack चला गया था।
हाँ, सूट नहीं, हाँ,
थायराइड तो मेरे बिल्कुल, मेरी सर्जरी हुई है थायराइड की, मेरा स्कार है अभी तक यहाँ पे थायराइड का, तो ये मेरी अभी हुई है, दो साल पहले हुई है। तो मेरे थायराइड बिल्कुल बर्बाद हो चुके हुए थे, लेकिन वो एक साल के बाद मुझे एहसास हुआ कि ठीक नहीं चल रही, फिर भी अगला एक साल मैं हार्मोन लेती रही और उसमें तो मैं बिल्कुल ही बर्बाद हो गई, यानी कि मेरा दिमाग ही उड़ गया, उड़ ही गया ना, आप समझे कि फ्यूज़ ही उड़ गया बिल्कुल मेरे दिमाग का, लड़ाइयाँ झगड़े ये वो, बहुत अजीब गरीब ख़राब सीन चल रहा था,
एंजाइटी और डिप्रेशन भी उसके साथ।
कुछ रहा ही नहीं ना, कुछ अजीब एक हलवा ही बन गया मेरे दिमाग का, बिल्कुल एक अजीब सा हलवा बन गया मेरे दिमाग का।
हम्म।
पर तीसरे साल मैंने खुद ही काम करना शुरू कर दिया और
अच्छा, जब ये आपने डिसीजन लिया था तो कंसेंट था पेरेंट्स का कि मैं ये
I didn't tell them, अब्बू को बताया था सिर्फ, और अब्बू ने मना किया था।
अच्छा, ओके, मना किया था।
हाँ, अब्बू की एक बड़ी कंजर्वेटिव, वो डॉक्टर है खुद ना, तो उनकी एक कंजर्वेटिव क्लिनिकल अप्रोच है कि अननेसेसरी चीज़ें करने की ज़रूरत नहीं है।
अच्छा,
उनका बड़ा ये वाला स्टाइल है, जो है ठीक है ना, फजूल में कुछ ड्रामे करने की ज़रूरत नहीं है खुद के साथ।
जो है बस ठीक है,
लेकिन मैं तो नहीं, मैंने कहा नहीं, ये क्या है, gender is a construct, masculinity के पास प्रिविलेज है, तो अगर मुझे आप लोगों ने रेज किया है मेल का टाइटल दे के और ये सारा कुछ करके, तो ठीक है, अब मैं मर्द बन के दिखाऊंगा।
हम्म
तो वो जो लताड़ी जो जैसे छाछ करके जो जूतियाँ पड़ी ना मेरे मुंह पर टेस्टोस्टेरोन की, <laughs> तो मुझे अकल आ गई कि ये सॉरी भाई, ये मेरे पास की बात नहीं है, ये ऐसे बिल्कुल नहीं चलेगा। लेकिन उसमें से गुजरना बहुत ज़रूरी था, उस अमल में से गुजरना बहुत ज़रूरी था। और फिर फैसला किया कि अब शायद कभी दूसरी वाली भी करके देख लेंगे, मैस्कुलिनाइजिंग कर लिया तो फेमिनाइजिंग भी करके देख लेंगे, लेकिन आप ऑलरेडी अब एक में से गुजरे हुए हो, अब उसकी बॉडी को सेटल होते हुए टाइम लगेगा। फिर मैंने बाहर जाना था पढ़ाई करने के लिए, तब ट्रांस राइट्स का कोई तसव्वुर दुनिया भर में कोई तसव्वुर नहीं था, तो तब कोई कॉन्सेप्ट भी नहीं था। अमेरिका मैंने जाना था मास्टर्स करने के लिए फुल ब्राइट पे, तो अब मैं दिमाग में होती था ना कि ट्रांस बन के तो नहीं जा सकती, क्योंकि ट्रांस इज समथिंग जो कि हाइड करना है, ये छुपाना है, ये बताना नहीं है किसी को, ये छुपाने वाली चीज़ें हैं। एक्टिंग करो, क्योंकि अगर हम एक्टिंग सर जी यहाँ पे लड़कियों को नहीं पढ़ने देते, खुसरा बहुत दूर की बात है, यहाँ पे औरतों को नहीं पढ़ने देते। अभी तक डिबेट होती है, अभी आप जाए ना जाके गिने ना, मैकेनिकल इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट के अंदर औरतें कितनी बैठी हुई हैं, गिने, जियोलॉजी के अंदर जाके देखें लड़कियां कितनी कितनी बैठी हुई हैं।
हम्म ठीक है। लेकिन इवन then वो सिक्योर फील करती हैं।
सोसाइटी के अंदर मैं कंपैरिजन दे रहा हूँ, जिस पर्पस के लिए आपने ट्रांजिशन की, या तो आप थक गई थी, आप कहें कि मैं इक्कीस साल की उम्र तक थक गई थी कि मैं चाह रही थी कि अब मैं चेंज करूँ, या आपको ल, आप तो कह रही हैं मैं इनसिक्योर फील कर रही थी कि मैं जाऊंगी तो मुझे दोबारा से ये सब कुछ करना पड़ेगा।
क्योंकि मर्दानगी सिक्योरिटी है, तब तक तब तक मेरे लिए मर्दानगी सिक्योरिटी थी, तब तक मेरा बरो टायर मेरे घिसे नहीं थे, घिसने वाले थे, घिसे नहीं थे।
हाँ वही मैं कह रहा हूँ ना,
एक्टिंग अच्छी चल रही थी मेरी, एक्टिंग बहुत अच्छी मेरी चल रही।
एक्टिंग कर रहे थे।
दाढ़ी मूंछी एक दफ़ा जब निकलना तो वो निकल आती है, उसके लिए दोबारा टीके लेने की ज़रूरत नहीं है। वो ये नहीं है कि टीके लेते रहोगे दाढ़ी मूंछी रहेंगी, आवाज़ मोटी हो जाए वो हो जाती है, वो हो जाती है, वो रिवर्सिबल नहीं है चीज़ें। वो हो गई भी थी, ज़िंदगी आराम से गुजर रही थी। मैंने कहा गुजारो, जाओ अमेरिका जाओ, मास्टर शास्टर करके आओ, जो कुछ करना है भाई, कभी ट्रांजिशन करना हुआ तो देखेंगे। और मैंने फैसला कर लिया था कि मैं ट्रांजिशन अब नहीं करूँगी। ख्वाजा सरा मैं हूँ, ख्वाजा सरा मेरे गुरु हैं, कम्युनिटी का मैं हिस्सा बन चुकी हूँ।
हम्म
कम्युनिटी में भी दो तरह के लोग होते हैं, एक वो हैं जो कि ट्रांजिशन कर जाती हैं, ट्रांजिशन से मुराद भी सोशली ट्रांजिशन, बाल लंबे, औरतों का लिबास या ख्वाजा सराओं का लिबास, उसमें ज़िंदा रहती हैं। एक वो है जो कि मर्दाना लिबास में रहती हैं, उसको खोटकी कहते हैं। हमारे यहाँ भी दो टर्म्स हैं, फ़िरका, फ़िरका है जनाना रूप, खोटकी है मर्दाना रूप।
अच्छा। अच्छा।
मूरत ख्वाजा सरा मूरत ख्वाजा सरा ही है, उसके पास चॉइस है कि वो खोटकी में रहना चाहती है और फ़िरके में, या फ़िरके में रहना चाहती है।
ठीक है,
फ़िरका होता है जनाना और फ़िरका सादत है, फ़िरका नसीब में होता है, फ़िरका यानी कि ऊंचा दर्जा हम कंसिडर करते हैं, सुपीरियर है ना, बिकॉज़ फ़कीरी है एक तरीके से।
अच्छा, सुपीरियर है, अच्छा।
अब आप एक्टिंग नहीं कर रहे, दुनियादारी नहीं कर रहे, दुनिया के लिए मर्द होने की आप एक्टिंग नहीं कर रहे। ट्रांजिशन करने का मैंने फैसला तब लिया ना जब मोइज़ बेचारे की होगी बस। अब मोइज़ सिर्फ एक नाम नहीं है,
वही शनाख्त,
मोइज़ एक शनाख्त भी है, मोइज़ एक इंसान है, मोइज़ एक सॉफ्टवेयर है पूरा जो कि डेवलप हुआ है और उसने बहुत कुछ देखा है, उसने बहुत कुछ, तभी लोगों को बहुत पसंद भी है, अभी तक बहुत पसंद, अभी तक लोग रोती हैं, औरतें जो मुझे जानती भी नहीं है वो बैठकर रोती हैं कि हाय हमें मोइज़ बहुत अच्छा लगता था, काश मोइज़ वापस आ जाए।
हाँ। हम्म
क्या वजह है उसकी? उसने तीस साल गुजारे हैं, उसने क्या क्या सर्वाइव नहीं किया, उसने इंटरसेक्स होना सर्वाइव किया एक ऐसे माशरे में जहाँ पे मर्द की मर्दानगी के भी मयार है, मर्द को भी सिर्फ मर्द पैदा होने पे नहीं बख्शा जाता,
हम्म
मर्द से भी मर्दानगी डिमांड की जाती है और मर्दानगी का एक पैमाना है पूरा, वो पैमाना खड़ा करके मर्द को मर्द के मद्दे मुकाबिल खड़ा करके उसकी मर्दानगी नापी जाती है। वो जिस्म की हो, वो साख्त की हो, वो पैसे की हो, वो गाड़ी की हो, वो बीवी की खूबसूरती की हो, वो कितने बेटे तुमने जन्ने हैं, भाई आपको पता है आप मर्द हैं, हर मर्द को पता है। हमारा ये कहना कि जी तमाम मर्द प्रिविलेज है, बहुत बड़ा झूठ है। लेट्स बी ऑनेस्ट, मर्दों का भी कंपटीशन होता है बाकायदा, सुपर कंपटीशन होता है।
हम्म सुपर कंपटीशन।
मर्दों की मर्दा वो, वो जगह मैंने सर्वाइव किया, वहाँ मैं बोर्ड में पोजीशन लेती हूँ, ऑल बॉयज़ बोर्डिंग कॉलेज में जाती हूँ, लड़के सर्वाइव करती हूँ।
लड़के सर्वाइव करती हूँ मैं उधर। उसके बाद मैं एंट्री टेस्ट टॉप करती हूँ मेडिकल कॉलेज का, मेडिकल कॉलेज में जाती हूँ, एक मेरी सप्ली नहीं आती, एक मुझ पर अल्हम्दुलिल्लाह रेप सक्सेसफुल नहीं होता, लड़ाइयाँ भी कर रही हूँ, इतना कुछ सीख समझ नहीं कि इतना ज़्यादा आप जब करके गुजरते हो, फिर आप आगे आओ, फिर आप टेस्ट टीके लगवाओ, टीके लगवा के फिर आप अपने ज़ाहिरी रूप, फिर उसको रूप को अपने सोशल रूप के साथ मैच करवाओ, फिर आप उसमें चलो, फिर आप प्राइवेट जॉबें करो, फिर आप पब्लिक जॉबें करो, फिर आप दो तीन मुख्तलिफ शहरों में दो मुल्कों में रहो, सारा कुछ, और आप हो ही नहीं, ये शख्स आप हैं ही नहीं, ये शख्स आपको बनना पड़ा सिर्फ सिर्फ इसलिए ताकि आप माशरे के अंदर वो चीज़ें हासिल कर सकें जिनकी बुनियाद के ऊपर आपने ज़िंदा रहना है।
हाँ,
क्योंकि ख्वाजा सरा के पास दो ऑप्शंस हैं, एक्सेलेंस या मौत। हम मीडियोक्रिटी में नहीं बच सकती। एक लाख मूरत में से ना आठ सौ मूरत कत्ल होती है। अगर हम मीडियोकर है ना, हम गई काम से।
तो फिर ये ये फर्स्ट ट्रांजिशन था, और फिर सेकंड कब हुआ?
ये फर्स्ट ट्रांजिशन था। तो दूसरा जो मेरा ट्रांजिशन है वो बहुत किताबी तरीके से हुआ, जो किताबों में प्रोटोकॉल डिसाइडेड है कि आपका इस तरीके से चलना है। उसमें क्या होता है कि पहला एक साल आपने लोगों को बताना होता है कि आपका जिन्स क्या है, और आपने उसमें कंफर्टेबली रहना होता है। जब उसमें आपको लगता है कि आप कंफर्टेबली रह सकते हैं, तो उसके बाद फिर आपको अद्वियात की तरफ लेकर जाते हैं। और बाय the way, उस पहले एक साल में भी आपकी कॉन्स्टेंटली आपकी हर वीक का चेक इन है, साइकोथेरेपिस्ट के साथ भी और साइकेट्रिस्ट के साथ भी। तो वो भी चल रहा था। लोगों को मैंने बता दिया कि बात सुने, मैं ख्वाजा सरा हूँ, ये शुमाइला भट्टी की वजह से जो मशहूर हो गई हूँ कि जी लड़का है लड़की होने की बहुत अच्छी एक्टिंग करता है। फर्स्ट ऑफ ऑल कोई लड़का लड़की होने की इतनी अच्छी एक्टिंग नहीं कर सकता।
वैसे शुमाइला भट्टी का बड़ा किरदार है आपकी इन ट्रांजिशंस में।
शुमाइला भट्टी का बहुत बड़ा किरदार है मेरी ट्रांजिशन में नहीं, मे, मेरी शोहरत में अनफॉर्चुनेटली। ये एक बहुत बड़ा मसला है।
अच्छा मेहरब, मुझे पता है क्या लगा है आपकी ये दोनों ट्रांजिशन सुन के, मुझे लगता है कि जहाँ जहाँ मोइज़ जो है वो मेहरब को कन्विंस नहीं कर सका ना, उसने उसे कंफ्यूज कर दिया।
हम्म मोइज़ ने मेहरब को, अच्छा नहीं, मोइज़ की और मेहरब की मुलाकात हुई नहीं है।
हाँ,
हमने वेट किया मोइज़ की रिटायरमेंट का कि मोइज़ फुली रिटायर हो, खुदाफिज हो, उसकी छुट्टी हो, तो उसके बाद ही हम लोग सामने आए, मैं सामने आऊँगी। ये मेरी बहुत एक दिलचस्प फेज़ गुजरी है ट्रांजिशन।
आपको क्या लगता है कि डोमिनेट किसने किया हमेशा, चाहे आप मोइज़ रहीं या मेहरब रहीं, लेकिन आपके अंदर की आवाज़ क्या चलती थी इसी ट्रांजिशन में, जब आप इंजेक्शन ले रही थी, जब आप फोर्स कर रही थी खुद को कि अब मैंने दाढ़ी रखनी है, वो मुंडा बनना है, और फिर उस टाइम पे भी कहीं कहीं मेहरब आके कहती थी कि ये क्या कर रहे हो।
अल्लाह, दबाई हुई थी, बिल्कुल दबाई हुई थी, पता ही नहीं था कि एग्जिस्ट करती है, पता ही नहीं था।
मुझे लगता है वो स्प्रिंग दबाया था आपने।
बहुत जोर का दबाया हुआ था, उसको मौका ही नहीं दिया ऊपर आने का।
आखिर में जब मेहरब और बाकी अंदर की बाकी शख्सियात ऊपर आई हैं, और शुक्र है खुदा का कि मेरी थेरेपी चल रही थी, मेरा साइकेट्रिस्ट भी था, मेरी साइकोलॉजिस्ट भी थी, कि उन दोनों की मौजूदगी में एंड शवाहिदीन और यानी कि हेल्प और केयर गिवर्स की मौजूदगी में मेरी आइडेंटिटी का कोलैप्स हुआ है पूरा।
एडिक्शंस में कब गई थी?
एडिक्शन तो एक 2017 में हुई थी अल्कोहलिज्म, और दूसरी हुई थी 2021 में क्रिस्टल मेथाम्फेटामीन।
तो फिर वो क्विट कैसे की?
कोल्ड टर्की स्टॉप। जैसे ही एहसास हुआ, जिस दिन एहसास हुआ कि एडिक्शन हो रही है, उसी दिन स्टॉप, कि आपके बाद से हाथ भी नहीं लगाऊंगी। एग्जैक्ट एट दैट मोमेंट मत मारी गई थी मेरी, उफ तो बा बहुत डिफिकल्ट था। लेकिन once again like I said, psychologist भी मौजूद था, मौजूद थी, साइकेट्रिस्ट भी मौजूद था, तो सबकी उस नज़र के अंदर हुआ। मैंने एक बड़ी खूबसूरत चीज़ पढ़ी, मैंने एक चीज़ पढ़ी, मैं डीकोलोनाइजेशन में बहुत दिलचस्पी रखती हूँ, और जितना मैं डीकोलोनाइजेशन के अंदर गहरा जाती गई, मुझे एहसास हुआ कि सिर्फ ज़मीन की कॉलोनाइजेशन नहीं हुई थी, सोच की, फ़िक्र की, फ़लसफ़े की भी कॉलोनाइजेशन हुई थी। और जितना मैं डीकोलोनाइजेशन को पढ़ती गई, उतना मेरा एंटी थीज़म और एथीज़म भी कम होता गया, क्योंकि मुझे एहसास होता स्टार्ट हुआ कि ये रिलीजन और साइंस के बीच की जो डाइकॉटमी है, ये तो क्रिश्चियन डाइकॉटमी है। और मैं कोई क्रिश्चियनिटी और क्रिश्चियन लोगों के खिलाफ बात नहीं कर रही, मैं एक फैक्चुअल बात कर रही हूँ कि ये जो एक तजाद पैदा हुआ था इस्लामिक हिस्ट्री में तो आपको बहुत कम मिलता है। इमाम गज़ाली के टाइम पे थोड़े बहुत इस समय कॉन्सेप्ट्स आए थे कि हमने सेपरेट करना है मिस्टिसिज्म को फ्रॉम रैशनल थिंकिंग, लेकिन इतना कोई रिजिड कभी हमारे साथ वो वाला सीन नहीं हुआ जिस तरह गलीलियो को बंद किया गया जेलों के अंदर, और बाकी जो साइंटिफिक थिंकर्स थे उनके साथ जो किया गया, और जो अलेक्जेंड्रिया के अंदर जिस तरीके से जो क्रिश्चियन ऑर्थोडॉक्सी थी उसने आके हाइपेशा को, और जो रोमन थिंकर्स थे और इजिप्शियन थिंकर्स थे उनकी चमड़ियाँ उधेड़ के उनको घसीटा। हाइपेशा ऑफ अलेक्जेंड्रिया एक बहुत बड़ी स्कॉलर हुआ करती थी, बहुत बड़ी स्कॉलर थी, उस बेचारी के साथ इस तरीके से किया गया था। तो ये सारे काम क्रिश्चियन ऑर्थोडॉक्सी से आते हैं, ये इस्लाम में कभी भी नहीं थे। इनफैक्ट अगर आप कॉलोनाइजेशन से पहले का मदरसे का करिकुलम उठा के देखें, इस पर बाकायदा किताब लिखी गई है मदरसाज बिफोर कॉलोनाइजेशन और इस्लाम बिफोर कॉलोनाइजेशन। हबीब यूनिवर्सिटी ने भी पूरे मेरे ख्याल से तीन दिन की कॉन्फ्रेंस कराई थी इसके ऊपर। तो आपको ये नजर आता है कि मदरसे में पहला एक साल आपको क्या पढ़ाया जाता था कि आप कभी भी सब नहीं जान सकेंगे, you will never be able to know everything. ये कितनी खूबसूरत एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग है अगर आप गौर करें इसके ऊपर। तो मैं जितना डीकोलोनाइजेशन में जाती गई, मैं उतना इस लिटरेचर के करीब आती गई। मैंने मेंटल हेल्थ बिफोर कॉलोनाइजेशन पढ़ी और मैं देख के दंग रह गई कि ये वाओ, कि कैसे सूफी थिंकिंग, कंटेम्प्रेरी इस्लामिक थिंकिंग और ह्यूमनिस्टिक थिंकिंग, जिसको आजकल हम लोग होलिस्टिक थिंकिंग कहते हैं कि जी हर चीज़ के बीच में होलिस्टिक बीइंग, कि ये तो हमारे यहाँ सत्रह सौ ईस्वी में और सोलह सौ ईस्वी में ये तो यही तो था। तो एक I reach this thought and I read a paper कि कैसे वेस्टर्न थिंकिंग ये कहती है कि the seat of knowledge is the human brain, दिमाग, हेड, जो हम लोग कहते हैं ना कि हेड से सोचना कि हार्ट से सोचना, जबकि Eastern thinking was never that. Eastern thinking ये कहती थी कि seat of knowledge, seat of wisdom तीन है, the heart, the head and the gut. एक आपकी गट है, दिमाग कैलकुलेट करके बता रहा है, क्या दिमाग कह रहा है कि मुझे ये पता है, मेरी जो नॉलेज है, जो मैंने सीखा है, उसकी असेसमेंट के तहत मुझे ये समझ आ रही है। हार्ट ये कह रहा है मुझे ये महसूस हो रहा है, मेरा दिल ये कह रहा है, दिल की आवाज़ ये कह रही है, और गट की कोई रीजनिंग नहीं होती।
अच्छा, ये आपने एक दो पॉडकास्ट में पहले भी बताया है, वो जो मोइज़ वाला पीरियड था वो आपने एंजॉय किया, और उस दौरान वो जो कॉलेज या यूनिवर्सिटी की लड़कियों के साथ घूमना और बड़े आपने किस्से सुनाए हुए हैं, क्योंकि मैं इसको इसलिए कह रहा हूँ कि वो ऑलरेडी पब्लिश्ड हैं, तो बाद में लड़कियों का क्या बना फिर?
अच्छा, मैंने हर लड़की को दो दूसरे हफ्ते बता दिया था कि I am really very sorry, ये मेरे ख्याल से मैं अभी ट्राई करना चाह रही थी और ये ये सीन नहीं है। और उन सबसे मेरी बहुत अच्छी सलाम दुआ है। और उस वक्त उन्होंने मुझे वही कहा जो तमाम लड़कियां कहती हैं कि लड़के तो होते ही झूठे हैं, तुमने मुझे इस्तेमाल करने की खातिर, और मेरा हमारा किसी किस्म का कोई फिज़िकल, कोई इंटीमेट ताल्लुक नहीं था, किसी किस्म का भी नहीं।
आपकी पर्सनैलिटी से मुतल्लिक इतने ज़्यादा पॉडकास्ट हैं और बहुत सारी चीज़ें एक्सप्लेन हो चुकी हैं, तो मुझे ना कुछ कॉन्सेप्ट क्लियर करने हैं, जिसमें सबसे पहले बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ ये है, ये जो वायलेंस के ऊपर आप इतनी ज़्यादा बात करती हैं, आप पहले वायलेंस की डेफिनेशन करें फिर हम आगे चलेंगे।
बीला वायलेंस, बीला वायलेंस की कर दूँ?
ख्वाजा सरा बीला, चलें बीला को कर लेते हैं।
ठीक है जी, बीला वायलेंस से शुरुआत करते हैं। बीला वायलेंस मेरे नज़दीक एक मुनफरिद साउथ एशियन या पाकिस्तानी, ठीक है, मैं साउथ एशियन लेकिन कहूँगी, एक मुनफरिद साउथ एशियन जिनसियत है जो कि मर्दों के अंदर पाई जाती है, जिसमें वो ख्वाजा सरा अजसाम और अफराद की तरफ बयक वक्त जिनसी रुझानात भी रखते हैं और उन जिनसी रुझानात को तशद्दुद के ज़रिए पुर भी करना चाहते हैं। Violence and sexual pleasure have to exist simultaneously. Violence की एब्सेंस में सेक्सुअल प्लेजर वो डिराइव नहीं कर सकते, और सेक्सुअल प्लेजर डिराइव करने के लिए उनका वायलेंस करना बहुत ज़रूरी है। तो वो ख्वाजा सरा के अजसाम को और ख्वाजा सरा के तशख़्ख़ुस को वो साइट समझते हैं, वो फील्ड समझते हैं जिसके ऊपर जाके वो अपनी इस तशद्दुद की गेम, इस तशद्दुद का खेल, इसका तमाशा रचा सकते हैं, ताकि उसके ज़रिए वो किसी किस्म की जिनसी लज्जत हासिल कर सके।
ये एक मखसूस किस्म का एक फिनोमेना है जो कि बर सग़ीर पाक हिंद के अंदर आपको मिलता है, बांग्लादेश में भी आपको मिलता है, और इस पर मैं बाकायदा रिसर्च कर चुकी हूँ, किताब के अंदर एक चैप्टर पब्लिश कर चुकी हूँ।
तो बीला को बीला बनने में सपोर्ट किसने किया?
सोसाइटी ने। मैंने सोशल लर्निंग थ्योरी, एक एस एल टी कहते हैं उसे, सोशल लर्निंग थ्योरी की चार या पांच स्टेजेस होती हैं कि कैसे किस तरीके से एक इंसान सबसे पहले अपने गिर्द एक चीज़ को होता हुआ देखता है, फिर उसको वो होते हुए देखने की वजह से कुछ मतलब खुद से उसके बनाता है, फिर तीसरी स्टेज पे उसको वो मतलब बाहर से बताए जाते हैं, नंबर फोर पे वो मतलब उसके गिर्द री इन्फोर्स किए जाते हैं, फिर वो उसके अंदर पार्टिसिपेट करता है, और यूँ वो पूरी की पूरी स्टेज कंप्लीट होती है। तो ये जो बाकायदा तरीक़ाकार है ना, ये तरीक़ाकार लोग सीखते हैं ख़ुसूसी तौर पे उन जगहों से जहाँ पे ख्वाजा सराओं को नाचने गाने के लिए बुलाया जाता है, गाने के लिए तो नहीं खैर सिर्फ नाचने के लिए बुलाया जाता है, और वहाँ पे उस महफिल के, उस मजलिस के इख्तिताम पे उन ख्वाजा सराओं के साथ ज़्यादती या बदतमीज़ी होती है।
आपको नहीं लगता कि जब एक ख्वाजा सरा जो है वो लाखों करोड़ों रुपए ले लेता है, ठीक है, भले नाच के लेता है, ठीक है, तो उसके बाद वो उसको आ, जो फॉलो करने के वो बीला कहता है कि अब तुम वो कॉन्सेप्ट, अब क्योंकि हमने यहाँ डिस्कस नहीं किया बीला का, कि वो कहता है कि आप आप मेरी प्रॉपर्टी हो।
बिल्कुल बिल्कुल
ठीक है। अच्छा, वो प्रॉपर्टी बनना जो है वो एक ट्रांस पहले एक्सेप्ट करता है, एग्रीमेंट है ना।
बिल्कुल।
अच्छा, इस एग्रीमेंट की वॉयलेशन तो कोई भी नहीं हो रही, फिर उसको पहले से नहीं पता, ट्रांस को पहले से पता ना मेरे साथ ये होना है, तो फिर ये कंप्लेंट क्यों है?
हम्म
आप, मैं आपसे सवाल क्लियर कर सका हूँ कि आप मेरे साथ एक एग्रीमेंट में आए हैं और आपको पता है मेरे साथ क्या होना है, और फिर आप वो सब होने के बाद आपने खुद जन्म दिया बीला को, और फिर बीला के बिहेवियर को लेके सोसाइटी में आप कहते हैं हमारे पे बड़ा तशद्दुद होता है, आप प्रोड्यूस ही ना होने दें।
हम्म हम्म सो फ्रैंकली स्पीकिंग बीला के तशद्दुद के ऊपर बातचीत शुरू हुई पिछले दो सालों में हुई है, और ये तब स्टार्ट हुई है जब बीले आपे से बाहर हो गए। पहले बात यूं ही चल रही थी, पहले जिस तरीके से आपने मेंशन किया ना कि एक इकॉनमी बन चुकी हुई थी कि बीले were not just the violent lovers of Khwaja Sara dancers, they were also event organizers. वो जिस इलाके से उनका ताल्लुक होता है वहाँ पे इवेंट भी वही ऑर्गेनाइज करते थे मूरत के नाचने का, और वो अपनी मूरत नचवाते थे
और पूरा एक सिक्योरिटी सिक्योरिटी सिस्टम भी देते थे।
मैं उसको इनसिक्योरिटी सिस्टम कहूँगी। सिक्योरिटी के पीछे ना मैं ब्रैकेट्स में इन लगाऊंगी, क्योंकि सिक्योरिटी के अगर सिक्योरिटी नहीं है तो फिर इनसिक्योरिटी है, मिडिल ग्राउंड एग्जिस्ट नहीं करता। और ये शुरुआत होती है नौजवान मूरत से, सत्रह साल की मूरत से, सोलह साल की मूरत से, क्योंकि याद रखें पैंतीस साल की मूरत नाचती नहीं है, नाचने का भी एक टाइम है।
हाँ।
नाचती है मूरत सोलह साल की उम्र से लेके मुश्किल से ट्वेंटी नाइन ईयर्स की एज तक। उसके बाद आपको पता है, हमें पता है पाकिस्तान में जवानी का टाइम ही है, उसके बाद ढल जाती है, फिर नया पीस आ गया मार्केट में। मैं अगर सत्रह साल की उम्र से उनतीस साल की उम्र तक नाचती हूँ, बारह साल है, बारह साल में बीस नए खूबसूरत खदड़े आ चुके होंगे उसी इलाके के अंदर। फिर किसने मेरी शक्ल देखनी है? लोग खुद बोलेंगे यार अब नहीं लाओ, ये क्या देख देख के हम से थक गए हैं, नया पीस लेकर आओ, वो भी नया पीस लेकर आएगा, फिर मैं क्या करूँगी?
तो फिर ये म्यूचुअल एग्रीमेंट है, तो फिर लड़ाई किस बात की है?
म्यूचुअल एग्रीमेंट क्योंकि स्लेवरी है ना, सेक्सुअल स्लेवरी है।
ज़रूरी है कि मूरत नाचे, ज़रूरी है कि मूरत किसी की गुलाम बन के नाचे। फर्स्ट ऑफ ऑल तो चले डांसिंग पे, पहले तो लिबरल ओपिनियन पे आते हैं ना। लिबरल ओपिनियन अगर हमारे पास ये कहता है कि, और लिबरल ही सिर्फ ये नहीं है, एक इंडिजिनस ओपिनियन भी है कि डांसिंग एक आर्ट फॉर्म है, रक्स कला है, रक्स फन है, इसको गलाज़त की निगाह से ना देखें, इसको गलाज़त की निगाह से ना देखें, कलाकार को कलाकार जाने, कलाकार की कला को फ़न जाने, उसको उसकी फ़न की रकम अदा करें।
इनवाइट कौन करता है फिर?
तो जो इन कॉन्ट्रैक्ट साइन करें, जैसे होता है, गुलूकार भी तो जाते हैं ना, गुलूकारों के जाने के बाद क्या होता है, गुलूकारों को ज़बरदस्ती पकड़ कर रेप किया जाता है क्या?
गुलूकार सेक्सुअल एक्टिविटी के लिए इनवाइट करते हैं?
डांसर भी डांस करने के लिए जा रही है, सेक्स के लिए नहीं जा रही। यही तो मूर्तों का सबसे बड़ा गिला है कि हम नाचने के लिए गई हैं, हमारे नाचने पे पैसे उछालो। So and plus why should मूर्तें भी बिहोल्डन टू बीले? मूर्तें छोटी छोटी होती हैं, सोलह सत्रह साल की दुनिया, आपने सोलह सत्रह साल के बच्चे को समझ नहीं होती, नहीं होती। अगर आपने सोलह सत्रह साल की उम्र में घर से आप भाग के निकल आए हैं बिकॉज आपके अब्बू आपको बहुत मार रहे हैं, आपके ताया आपको मार रहे हैं, आपका बड़ा भाई आपको मार रहा है, जो कि मारते हैं, जो कि पाकिस्तान के अंदर एक अच्छी चीज़ कंसिडर की जाती है कि यही करो, घर छोड़ के जाएगा, दस दिन सड़क पे गुजारेगा ना, खुद ही इसकी खुसरों वाली आदतें ठीक हो जाएंगी, फिर वापस आ जाएगा। वो आदतें ठीक नहीं होती। पंद्रह दिन बाद ना आपका बच्चा नाच रहा होगा आपके अपनी किसी रिश्तेदार की शादी के ऊपर, और लोग उस पर बेलें उछाल रहे होंगे, और उछालेंगे बेलें क्योंकि वो छोटा है।
हम्म।
पीडोफाइल्स हैं हमारे मुल्क के अंदर, निरे पीडोफाइल्स हैं। छोटी मूरत तो बहुत डिमांड के अंदर आती है, बहुत ज़्यादा। महक मलिक कब से नाच रही है? सोलह चौदह साल की उम्र से।
हम्म।
चौदह साल की बच्ची चाइल्ड होती है, यहाँ पे किसी को चाइल्ड राइट्स याद नहीं आती। चौदह साल की लड़की नचवाए ना आप, नचवाए ज़रा आप चौदह साल की लड़की, आग बगोला हो जाएंगे आपके मुल्क के लोग। चौदह साल की मूरत नचाते हुए आपका दिल नहीं वो होता।
कौन नचवाता है?
बीले और कौन नचवाता है? उन्हीं की तो पूरी की पूरी इनकम है। मूर्तें आएंगी, मूर्तें नाचेंगी, लोग शराब पियेंगे, लोग पैसे छेड़ेंगे।
तो आप तो एक साइड पे कह रही हैं कि वो जो इकोनॉमी साइकिल है वो बिल्ड ही इसी तरह से होना है, दूसरी तरफ आप ये कह रही हैं कि ये ना करें, तो फिर इसका हल क्या है?
अच्छा सॉरी, मेरा वो पॉइंट पूरा नहीं, मेरा मेरा पूरा पॉइंट ऑफ व्यू कंप्लीट नहीं हुआ था।
हाँ।
मैं कह रही हूँ एक लिबरल पॉइंट ऑफ व्यू और इंडिजिनस पॉइंट ऑफ व्यू है कि इस कला को कला जान के रेगुलराइज करें, इसमें तशद्दुद एलिमिनेट करें कि अगर एक मूरत जा रही है नाचने के लिए, एक ख्वाजा सरा नाचने के लिए किसी महफिल के ऊपर जा रही है, तो वो नाचने की महफिल है, वो उधर जाए, उसको उधर सिक्योरिटी दी जाए, सिक्योरिटी के बेशक पैसे हों, वो नाच के अपना पैसा कमा के वापस आए, वो पैसा उसका पैसा है।
हाँ।
अब उसने अपने सिक्योरिटी गार्ड को जो देना है वो देना है। अब ये अरेंजमेंट्स उसके अंदर नहीं होने की ज़रूरत कि नहीं तुम मेरी मूरत हो, तुम वहाँ पे नाचोगी जहाँ पे मेरी इजाज़त होगी, अगर तुम उसके अलावा कहीं पे नाचोगे तुम्हारी टांगों में गोलियाँ मारी जाएंगी। भाई ये किस किस्म का कॉन्ट्रैक्ट है? ये कैसी फेयरनेस है? ये टर्म्स आप देख रहे हैं, these terms are not equitable at all.
सजा आप देखें ना, जजा आप देखें और उसके बदले आप सजा देखें। मिडिल ग्राउंड तो कोई है ही नहीं, मिडिल ग्राउंड तो कोई भी नहीं है भाई। मैं एक एज एन आर्टिस्ट,
अच्छा, ऑप्शन टू क्या है?
ऑप्शन टू दूसरी हमारे पास आती है जो कि हम लोग यहाँ पे आ रही हैं और कह रही है कि फर्स्ट ऑफ ऑल क्या मूर्तें वाकई में नाचना चाहती भी हैं?
हाँ, ये बात मैं पूछ रहा हूँ।
सवाल ये बनता है हमारे पास, क्या उन्होंने फैसला कर,
अच्छा, या चाहती हैं तो फिर ऑडियंस कौन सेलेक्ट करेगा, इसको ऐड कर लें।
बिल्कुल, और मूर्तों ने फैसला, जो मैं नाचने वाली हैं वो कहती हैं हम नाचना चाहती हैं, और हम यही कहती हैं जो मैंने आपको बात बताई है कि हमारे लिए सेफ्टी एंड सिक्योरिटी हो। नंबर टू, हमारे पास ग्रोथ की अपॉर्चुनिटी हो कि हमने शादियों में तो नहीं नाचना, हमें कोरियोग्राफर बनाओ, हम कोरियोग्राफी कर सकती हैं अच्छी, हम मूवीज़ में आ सकती हैं, हम डांस अकेडमीज़ खोल सकती हैं, हम आपके एक्टर्स को और एक्ट्रेसेस को सिखा सकती हैं, जैसे अलीना खान ने किया जो डार्लिंग के अंदर आई पहले साइम सादिक की शॉर्ट फिल्म है, उसके बाद वो जॉयलैंड के अंदर आई। और अगर आप में से किसी ने वो फिल्म देखी है, अलीना का डांस फिर आप देखें, कोई जवाब नहीं है अलीना के नाच का, अलीना के रक्स का, इतना वो खूबसूरत है। तो फिर ये ग्रोथ की इकॉनमी है कि अगर एक लड़का डांसर बनना चाहता है इस मुल्क में, अगर एक लड़की डांसर बनना चाहती है, तो क्या वो शादियों पे नाचती है? वो कोरियोग्राफर बनती है और उसमें भी कंपटीशन है। और तीसरी ऑप्शन वो जो हम कहती हैं कि जी सारे आप एक्सेस बराबर करो। अगर कि मैं इंजीनियरिंग कॉलेज में भी जा सकती हूँ, मेडिकल कॉलेज में भी जा सकती हूँ, जितने मेडिकल जो भी यूनिवर्सिटियाँ जो भी प्रोग्राम अवेलेबल हैं, मेरी रसाई मेडिकल कॉलेज तक और रक्स के कॉलेज तक या रक्स के मंच तक, दोनों की अगर बराबर है ना, और फिर मैं फैसला करती हूँ दोनों में से कोई भी एक, तो फिर ये फैसला फैसला है। आज भी 2024 में भी पाकिस्तान के अंदर मूरत के लिए नाचना 100 गुना ज़्यादा आसान है मेडिकल कॉलेज जाने से। कितनी को मूर्तें गई हैं मेडिकल कॉलेज जो वक्त पे डिग्री लेके निकली हों? मेरे सिवा कौन है? और आप गिने, मुझे दिखाएं कोई एक जिन्होंने मेरे ख्याल से कोई पंद्रह साल लगा के डिग्री हासिल किया।
एक कराची की डॉक्टर हैं, मेरे ज़हन से उनका नाम।
नहीं, द पॉइंट बेसिकली बीइंग कि जो हम लोग एक रेगुलर स्टूडेंट कहते हैं कि आप रेगुलरली गए हो, प्रॉपरली गए हो, पाँच साल के अंदर अपनी डिग्री आपने मुकम्मल की है, आपके क्लास फेलोज हैं, आपकी सलाम दुआ हुई हुई है उनसे, तो फिर आप उठ के आए हो। और मैं भी ट्रांस तो नहीं गई, मैं तो मेल के शनाख्ती कार्ड पे गई हूँ, मैं एक्स के ऊपर तो नहीं गई, मैं ख्वाजा सरा के शनाख्ती कार्ड पे तो नहीं गई। किधर है? एंड जिन अब जाके आपके पास ट्रांस बच्चियाँ आई हैं जो यूनिवर्सिटीज़ के अंदर मौजूद हैं।
तो फिर अब हम इसको कंक्लूड क्या करेंगे, ये बाय चॉइस है या बाय फोर्स है?
ये बाय फोर्स है, ये डेफिनेटली बाय फोर्स है। चॉइस की यहाँ पे इल्यूजन है। इफ़ इट इज़ ईजियर,
लेकिन ख्वाजा सरा तो कहता है कि मैं यूनिवर्सिटी नहीं जाना चाहता, मैं डांस करना चाहता हूँ।
ये किसको ख्वाजा सरा ने कहा?
आपने अभी कहा है कि
नहीं नहीं, मैंने तो आपको बोला है कि अभी आप देखें ना, चार साल हुए कानून पास हुआ है। मैंने आपको तीन ऑप्शंस दी ना।
हम्म,
एक ऑप्शन ये है कि जो कहती है कि जी मैं पिछले पाँच साल से यही काम कर रही हूँ, मेरे अंदर यूनिवर्सिटी में जाने की हिम्मत नहीं है, मैंने नाचना है, मुझे सिक्योरिटी फराहम की जाए, उसकी कला को आप कला जाने।
अगर आप उसको नाचने के लिए बुला रहे हैं तो वो नाचने के लिए आ रही है। व्हाट्सएप मैसेज के ऊपर ही कॉन्ट्रैक्ट साइन करें, मगर कॉन्ट्रैक्ट साइन करें कि इस तारीख को इतने बजे से इतने बजे तक आपकी रक्स की कला की सर्विसेज दरकार है, उसके बदले हम आपको एडवांस इतना मुवाजना दे रहे हैं, परफॉर्मेंस का हम आपको इतना देंगे, और इवेंट पर जो पैसे आप पे उछाले जाएंगे वो इतने फ़ीसद आपके, इतने फ़ीसद हमारे। लिख दिया गया, स्टेबल, जाओ करके आओ।
ठीक है,
बाकी कह रही है कि हमें डांस बहुत पसंद है, मगर हम सिर्फ शादियों पे नहीं नाचना चाहती हैं, हमने ग्रो करना है, हमने भी ग्रो करना है, हमें थिएटर का मौका दिया जाए, हमें एक्टिंग का मौका दिया जाए, हमें कोरियोग्राफी का मौका दिया जाए। और तीसरी वो वाली कहती है कि हमने नाचना है ही नहीं, हम तो मजबूरन नाच रही हैं। मेरी अपनी चेला है, छः साल नाची है, छः साल नाची है। मैं आपको दिखाऊंगी, आप बोलेंगे कि इससे खूबसूरत लड़की मैंने आज तक ज़िंदगी में कभी नहीं देखी। पाकिस्तान की सबसे मशहूर हसीनाओं का जो हुस्न है ना, वो उसके आगे कुछ भी नहीं है। इक्कीस साल उसकी उम्र है, चौदह साल की उम्र से वो नाच रही है, पिछले दो साल से वो, तीन साल से वो नहीं नाच रही, क्योंकि नाच नाच के पैसा जमा किया। आज she is a successful business woman at the age of twenty one. उसका अपना स्पाइसेस का कारोबार है पूरे लाहौर के अंदर। लाहौर के तमाम टॉप रेस्टोरेंट्स को, टॉप होटल्स को वो इंपोर्टेड स्पाइसेस ला के देती है। चौदह साल की घर से निकली हुई मूरत जो कि सात साल छः साल नाची है, वो आज एक बिजनेस वुमन है। फिर तीसरी खेप आपके पास ये वाली है कि नाची, कमाए, मजबूरी थी, ये हमारा काम नहीं है, हमारा प्रोफेशन नहीं है, मजबूरी थी, हमने बिजनेस करना है, हमने पढ़ना है, हमने आगे बढ़ना है। मेजॉरिटी ये है, दिस इज़ द मेजॉरिटी, और इस मेजॉरिटी से मसला है।
लेकिन आपके पास तो परसेंटेज भी होगी कि कितने परसेंट जो ट्रांस हैं या ख्वाजा सरा हमें सड़कों पे भी नज़र आते हैं, मेरे ख्याल में बड़ी कम रेशो है पढ़े लिखे ख्वाजा सरा की।
बिल्कुल
उनको तो आपकी बात भी समझ नहीं आती।
आती है उनको, बिल्कुल हमारी बात समझ आती है। हर मूरत को पता है उसका क्या अन्याय हुआ है। घर से आप भागी हुई हैं, आप निकली हुई हैं, आपको नहीं पता होगा कि क्या है, मैं किस जगह नहीं जा सकती, मुझ पर कौन कौन से दरवाजे बंद होते हैं, कैसे नहीं पता होगा भाई, कैसे नहीं पता। ऑपरेस्ड को अपने ऑपरेशन का कैसे नहीं पता होगा, चांटे खाने वाली को कैसे नहीं पता कि मुझे चांटे पड़े हैं। वो बेशक बोले कि खैर कुछ नहीं होता, मेरे मजाजी खुदा ने मारे हैं, मारा तो चांटा ही है ना, पप्पी तो नहीं की हाथ से। चांटे को चांटा नहीं बोलेंगे तो क्या बोलेंगे, जलालत को जलालत नहीं बोलेंगे तो और क्या बोलेंगे। पता सबको है। वो कहती है वक्त निकल गया, साठ साल हमारी उम्र है, पचास साल हमारी उम्र है, चालीस साल से भीख मांग रही हैं, तीस साल से भीख मांग रही हैं, आप क्या करें। वो ये हैं, वो उधर है, और उनको वक्त लगेगा। देखिए इनोवेशन आ रही है ना, इनोवेशन आ रही है। मैं एक डॉक्टर आई हूँ, एक, एक डॉक्टर और आई है, एक वकील आई है, दो चार टीवी के ऊपर भी आ जाएंगी, वो देख रही हैं, फिर सारी आएंगी, भागम भाग आएंगी।
हाँ जी,
मूर्तें तो हमारी कॉपी करने की माहिर है। हमारी तो एक दो मूर्तें कोई एक ट्रेंड पकड़ ले खुशी खुशी आके जाती है, कोई इस तरह के कपड़े नहीं पहनती थी। मैं झूठ नहीं बोल रही, आप तो काफ़ी ज़माने से मीडिया में काम कर रहे हैं ना, आपको याद नहीं हमारे ख्वाजा सराओं का लिबास क्या होता था।
हाँ हाँ
अलमास बॉबी जी भी जब आती थी टीवी पे, इतने बड़े झूले पे बैठती थी यूं करके ऐसे।
हाँ जी, हाँ।
हाँ, घाघरा अपना फैलाती थी, कानों में झुमके, माथे पे झूमर, और फिर वो ख्वाजा सराओं के हकूक की बात करती थी। ये तो मेकअप लेस, ज्वेलरी लेस, बाल पीछे बांध के बैठना कैजुअली वही लुक मैं लेकर आई हूँ, और आज मैं लेकर आई हूँ तो बाकी टॉप मूर्तें भी कर रही हैं।
अच्छा, हम इसको कंक्लूड करते हैं, फिर हम एक नई डिस्कशन पे जाएंगे। अब मुझे बताएं आप चाहती क्या हैं?
मैं क्या चाहती हूँ? किस चीज़ से?
सोसाइटी से।
मैं सोसाइटी से कुछ नहीं चाहती, मैं जेन्युइनली सोसाइटी से कुछ भी नहीं चाहती। जो कर ये करो। सोसाइटी से मेरा कुछ जानना बेवकूफ़ी है। सोसाइटी की हालत देखी है बेचारी की, अल्लाह की आजिज़ की, क्या सोसाइटी है हमारी। पचहत्तर साल हुए हैं मुल्क को आज़ाद हुए हुए और ईजाद हुए हुए भी।
अच्छा चलें, स्टेट से क्या चाहती हैं, रियासत क्या करे?
इक्वल इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी। मुझे एक्सेप्टेंस भी नहीं चाहिए, मुझे कोई नेशनल ख्वाजा सरा डे भी नहीं चाहिए, कोई एलजीबीटी के झंडे लहराने की भी आपको ज़रूरत नहीं है, कुछ भी नहीं है। मर्द को भी नौकरी मिल रही है ना, औरत को भी नौकरी मिल रही है, तालीम मिल रही है, ख्वाजा सरा को भी तो। That is it, that is it. रोटी कपड़ा मकान, या हम रिप्लेस करते हैं मॉडर्न टर्म्स की तरफ आते हैं, तहफ़्फ़ुज़, सिक्योरिटी, डिग्निटी यानी कि इज़्ज़त, तहफ़्फ़ुज़, इज़्ज़त और रोज़गार, एम्प्लॉयमेंट, इन तीन के इक्वल मौके पैदा करें। दस साल के अंदर, दस साल के अंदर अगर मेजॉरिटी ख्वाजा सरा एम्प्लॉयड हो जाते हैं, सिक्योरिटी के साथ, तमीज़ के साथ, इज्जत के साथ कहीं पर रह रहे हैं ना, आपके माशरे में खुद तब्दीली आएगी।
वो जो स्कूल बना लाहौर में, शायद जेंडर किस नाम से, Khwaja Sara, the gender guardian, तो वो आपको लगता नहीं है कि स्टेप है टुवर्ड्स?
The gender guardian बहुत पॉजिटिव स्टेप। मैं बिल्कुल यहाँ पर डिनाई नहीं करना चाहूँगी कि पंजाब की ब्यूरोक्रेसी ने एक्चुअली बड़े तगड़े काम कर दिए हैं। सिंध में बातें होती हैं, सिंध में हम सुन रहे हैं।
तो वफाक में इनिशिएट नहीं हो रहा वो? इस्लामाबाद में आपको नहीं लगता कि उसको?
इस्लामाबाद में इन लोगों ने मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन राइट्स ने सिक्योरिटी सेंटर खोला, तहफ़्फ़ुज़ सेंटर,
हाँ जी,
जिसमें बंक बेड लगाए गए। कोई भी ख्वाजा सरा अगर गैर महफूज महसूस कर रहा है तो वो आए और आके सिक्योरिटी सेंटर में रहे। लेकिन पता है कब से कब तक? नौ बजे से लेकर पाँच बजे तक।
सुबह।
हाँ जी, पाँच बजे के बाद वो दोबारा अपना बस्तर बांधेगा और बाहर निकलेगा। तो वफाक तो फिर वफाक है पाकिस्तान का।
तो आप जो ये इतने बोर्ड्स लेके और इतनी सारी एक्टिविटीज़ और इतना सोशल मीडिया के ऊपर आप बोलती हैं, तो आपने खुद से कोई इनिशिएटिव लेने की कोशिश नहीं की कि आप एक प्राइवेट स्कूल बना दें?
मैंने तो नहीं की, उसके लिए बहुत ज़्यादा फंडिंग रिक्वायर्ड है और मेरी वो एक्सपर्टीज़ भी नहीं है, हमारे पास कोई एजुकेशन का मौजूद भी नहीं है। और हम क्योंकि देखिए,
हर डोमेन में मेरा, हर डोमेन में एक ख्वाजा सरा अब टॉप पे है, ठीक है, एजुकेशन में भी है ना, ठीक है, हेल्थ में ले लें, एजुकेशन में ले लें, तो आपने कभी ऐसा नहीं सोचा कि इनको सबको मर्ज करके तो हम कोई ऐसी ऐसा प्लेटफॉर्म डिज़ाइन कर दें कि हम खुद से करें और लोग उसको सपोर्ट करेंगे।
जी बिल्कुल, एजुकेशन में भी एक है। हाँ जी, और हमने नहीं सोचा,
चले ख्वाजा सरा कम्युनिटी सपोर्ट करेगी, यूँ कर लेते हैं।
हमने सपोर्ट दी हुई है एक दूसरे को। मैं आपको एग्जांपल देती हूँ, अलीशा शिराजी है ना, अलीशा शिराजी एजुकेशन के अंदर ख्वाजा सराओं में सबसे टॉप पे है।
हम्म। ठीक है।
And Alisha Shirazi is the first principal of the Khwaja Sara school जो मुल्तान के अंदर बनाया गया। वो इतना कामयाब मॉडल है कि उसी मॉडल के ऊपर मेरे ख्याल से फिर बहावलपुर और लाहौर के अंदर भी आज स्कूल खुले हैं। ठीक है, आ रही है ना वो आगे, उसने किया है वाला काम, अच्छा काम उसने किया।
तो उनको किसी किस्म के बैरियर्स आ रहे हैं इस पे?
बैरियर्स तो मल्टीपल आ रहे हैं लोगों की जानिब, सोसाइटी की जानिब से, ख्वाजा सरा कम्युनिटी की अपनी जानिब से भी बैरियर्स आ रहे हैं, मगर हैंडल कर रही हैं ना।
ख्वाजा सरा के क्या बैरियर्स हो सकते हैं?
होते हैं भाई, तरह तरह के बैरियर्स होते हैं, अजीबो गरीब बातें, प्रोपागेंडा पे प्रोपागेंडा है ना।
अच्छा, लोगों को बड़ा तजस्सुस है कि जो ट्रांस का बर्थडे पार्टी होता है वहाँ पे क्या हो रहा होता है अंदर, और कौन सी रसूमात होती हैं, क्या चीज़ें हो रही हैं वो, क्योंकि कोई अलाउ नहीं है ना वहाँ जाने को, तो वो आप एक्सप्लेन करें। कहीं आपने एक्सप्लेन किया था, वो मुझे अब भूल रहा है कि वो जो पैसे दिए जाते हैं वो फिर डबल आते हैं पता नहीं, और फिर कुछ लोग या वो रिलेशन अगर कंटिन्यू करना हो तो उसके लिए डबल देने पड़ते हैं, और अगर उसको आपने कहना है कि गुड बाय, और फिर वो शायद हाफ देते हैं या कुछ।
बिल्कुल। जी बिल्कुल। नहीं नहीं, इसमें का काफ़ी करीब करीब आपने बताया। तो देखिए, बर्थडे जो हमारी जो सालगिरह होती है ना, वो साल में सिर्फ एक दफ़ा होती है। तो वो एक इवेंट होता है जहाँ पे एक तो सबको एंजॉय करने का मौका मिलता है, तो एक तफरी है, सबसे पहला उसका मकसद तफरी है। नंबर टू, उसका मकसद इकोनॉमिक एक्सचेंज होता है, गिफ्ट्स का लेन देन होती है हमारी, हर किसी की लेन देन होती है, जैसे ईदों पे होती है, शादियों ब्याह पे होती है, आप बुलाते हो किसी को, वो सलामी देते हैं, खाना खाते हैं, रोटी खाते हैं उसके बदले।
हम्म।
आ, बदले तो खैर नहीं, मगर you get it right. हम ये नहीं कह रहे कि सलामी के बदले रोटी मिल रही है, हम ये कह रहे हैं कि एक्सचेंज एक्सचेंज है, इधर से भी कुछ आ रहा है, इधर से भी कुछ आ रहा है।
बिल नहीं पे कर रहे आप,
सो उसमें होता ही है कि अगर लेट से मैं अभी जाती हूँ किसी की सालगिरह पर, मैं उनको पाँच हज़ार देती हूँ और वो मेरी सालगिरह पे जब आएंगी और वो इस रिश्ते को कंटिन्यू रखना चाहती हैं बहुत अच्छे तरीके से, तो वो मुझे दस हज़ार देंगी
कबाड़े निकाल दिए।
और निकलता है, निकल भी जाता है। और अगर इसलिए हर कोई सालगिरह करता भी नहीं
नहीं कोई लाख रुपया फड़ा जाए थे,
तो बाप, तो फिर अगर आपके पास अगर है, अगली बार आप दो लाख दें, अगर आपके पास नहीं है तो फिर आप लाख रिटर्न करें। और इतनी भी कोई सख्ती नहीं है, अगर आपके पास बिल्कुल नहीं, आप उनको बता भी देंगे कि मेरे हालात बहुत तंग चल रहे हैं, मैं इस दफ़ा तुम्हारे पैसे दे नहीं सकती, मैं तुम्हें सालगिरह पे दावत।
लेकिन कमिट कर लेते हैं शायद,
आइडियली स्पीकिंग, मगर वो डंडा नहीं होता, यानी कि हम लोग वो डंडा पकड़ के फोर्स नहीं करती कि निकालो पैसे, मैंने तुम्हें लाख रुपया दिया था, अब तो मुझे लाख रुपया दो या दो लाख, जेस्चर है बेसिकली, वो वाली बात है।
जेस्चर है बेसिकली,
तो अगर मैं वो कंटिन्यू करना चाहूँगी तो मैं डबल पे करूँगी। कंटिन्यू से मुराद मेरी बेसिकली क्या कि तुम मुझे बहुत पसंद हो, I love you, I just love you, तुम भी मेरी सालगिरह पे आती रहोगी, मैं भी तुम्हारी सालगिरह पे आती रहूँगी और हम उसको कंटिन्यू करेंगे। जैसे जो बहुत कुर्बत हो, जैसे एक बहुत वाज़ेह तौर पर नजर आता है कि मेरी,
केमिस्ट्री मैच कर गई है तो आप
जैसे मेरी और शहजादी राय की कुर्बत है बहुत ज़्यादा, वाज़ेह कैमरे पे भी आपको नजर आता है, हम दोनों साथ साथ होती हैं, सपोर्ट करती हैं एक दूसरे को। हमारा एक वाकई में दिल से दिल का लगाव है, हमारा एक बहनों वाला रिश्ता है एक दूसरे के साथ। तो मैं उसकी सालगिरह पे उसको जितना दूंगी, मेरी सालगिरह पे वो मुझे डबल देगी, ये अंडरस्टूड है, ये होगा। उसके पास नहीं है तो वो कहीं से लेकर आएगी, मगर वो देगी।
तो ये ये चीज़ होती है। और अगर वो कंटिन्यू करना चाह नहीं करना चाहती का मतलब ये कि अगर वो इकोनॉमिक एक्सचेंज कंटिन्यू नहीं करना चाहती, रिश्ता रहेगा कंटिन्यू।
अच्छा।
इकोनॉमिक एक्सचेंज कि यार मुझे दुश्वारी हो रही है, मुश्किल हो रही है, हो जाता है भाई, हम भी गुर्बत आ जाती है लोगों के ऊपर, तो उतना ही मुझे देगी तोहफे के तौर पे, और मैं भी समझ जाऊंगी और बोलूँगी बहुत शुक्रिया तेरा बहन। अब इसका मतलब ये है कि मैं जब उसकी सालगिरह पे जाऊंगी तो मैं भी उतना ही दूंगी, वो दोबारा जब मेरी सालगिरह पे आएगी तो मुझे उतना ही देगी। तो बस हमारा ये
और ये तो बड़ा डेफिनेट है कि वो जब एक्सचेंज हो रहा होता है तो आपको जेस्चर से वाइब्स आ जाती हैं कि ये इकोनॉमिक क्राइसिस की वजह से हैं या कोई कंटिन्यू नहीं करना चाहता, वो आपको वहाँ पे फील हो जाता है। हाँ, ये तो बड़ा नॉर्मल है ना।
प्लस हम लोग बड़ी सार्कास्टिक हैं, हम लोग बड़ी ट्रांसपेरेंट कम्युनिटी है। हमने जो गुस्सा दिखाना हो तो हम गुस्सा मल्टीप्लाई बाय टू करके दिखाती हैं, हमने प्यार दिखाना हो तो हम प्यार मल्टीप्लाई बाय टू करके दिखाती हैं। तो अगर हम नहीं कंटिन्यू करना चाहती क्योंकि हमें बुरी लगती है, हमारी वाइब मैच नहीं हुई है, तो हम उसको उतना ही पकड़ाएंगे जितना उसने हमें पकड़ाया था, और फुल रख के ताने मारेंगी।
अच्छा।
सार्कास्टिक होकर हंसते हंसते कैमरे के अंदर बोलेंगी रिकॉर्ड करो, फिर वो चलाएंगी अपने ग्रुप्स में, बोलेंगी ये देखो मैं तोड़ा मार के आई हूँ।
अच्छा। आपने कहा कि मेरा बहनों वाला रिश्ता है, तो ये भी एक बड़ा मज़ेदार मेरे जहन में क्वेश्चन आया है कि ये आप कहते गुरु भाई हैं, और मतलब गुरु भाई, भाई तो भाई है ना, तो फिर ये बहनों वाला रिश्ता क्या?
वो तो गुरु भाई है ना। तो ये बड़ी खूबसूरत बात है हमारे कल्चर की।
हम्म।
अब शहज़ादी मेरी गुरु भाई नहीं हो सकती, क्योंकि मैं आपको एक्सप्लेन करती हूँ यार। हमारे यहाँ तीन सिस्टम चलते हैं। एक पंजाबी सिस्टम चलता है हमारे पास, जो कि पंजाब में आपको थ्रू आउट मिलता है।
हम्म।
एक हमारे पास सिंधी सिस्टम है और एक हिंदुस्तानी सिस्टम है। ये तीन सिस्टम्स हैं ख्वाजा सराइयत के। सिंधी सिस्टम सबसे पुराना है, वो मोहनजोदड़ो के ज़माने से है मौजूद यहाँ पे। और जब मोहम्मद बिन कासिम के साथ और बाद में सूफिया और औलिया के साथ हमारे पास यहाँ पे इस्लाम आया, तो हमारे ख्वाजा सराओं ने भी इस्लाम कबूल कर लिया, मगर सिंधी सिस्टम ही हमारे यहाँ चलता रहा। और हिजरत के बाद ये पार्टीशन के दौरान जो हिजरत हुई थी हमारे यहाँ, मुहाजिर जो हमारे पास आए थे, उनके साथ हमारे पास हिंदुस्तानी सिस्टम भी आया। और पंजाब का एक अपना सिस्टम है, मगर वो पंजाब के बंटवारे के बाद ज़रा सा डिवाइड हो गया। अब तीनों के कोर फिनोमिना तकरीबन मिलते सेम ही है, मगर कुछ डिफरेंसेस हमारे पास होती हैं। शहज़ादी हिंदुस्तानियों में चेला है, शहज़ादी का ताल्लुक हिंदुस्तानी ख्वाजा सराओं से है, हालांकि वो सिंधी है, सिंधी स्पीकिंग है।
अच्छा।
मैं हज़ारेवाल हूँ, हिंदको स्पीकिंग हूँ, मगर मेरा ताल्लुक सिंधी ख्वाजा सराओं से है। अब सिंधी ख्वाजा सराओं में भी तीन घराने आगे और हैं, वज़ीरज़ादी, बादशाहज़ादी, नागुरु। मैं नागुरुओं में से हूँ। तो हमारे हर घराने के भी फिर अपने अपने असूल होते हैं। हमारी एक बड़ी प्रॉपर कम्युनिटी है, और मैं सारे असूल बताऊंगी नहीं बिकॉज हमारी क्लोज निट कम्युनिटी होती है, हमारे बात बताते नहीं हैं। लेकिन शहज़ादी हिंदुस्तानियों में चेला है, मैं सिंधियों में चेला हूँ। ये दो बिल्कुल डिफरेंट सिस्टम है।
अच्छा, जो गुरु बनना है तो वो विद इन द कम्युनिटी रहेगा फिर।
जिस सिस्टम में वहाँ बनोगे ना, अगर आप जब चेला पढ़ोगे, आप ख्वाजा सरा बनोगे, किसी के आपका कोई गुरु होगा तो वो गुरु या पंजाबियों में गुरु है, या वो हिंदुस्तानियों में गुरु है, या वो सिंधियों में गुरु है।
अच्छा, यहाँ पे आपने ये भी कहा है कि मैं इस चीज़ को डिस्क्लोज नहीं करूँगी, तो ये एक और भी बड़ी चीज़ जो है वो हिडन है, बल्कि हिडन तो नहीं कह सकते, लैंग्वेज। तो मैंने सुना है कि ये ख्वाजा सरा जो है वो आपस में जब गुफ्तगू करते हैं, कोई प्राइवेट गुफ्तगू, तो वो एक आम जो बंदा है वो साथ बैठा हुआ वो नहीं समझ सकता। तो ये कौन सी ज़ुबान है जिसमें आप बात करते हैं?
बिल्कुल। इसको हम लोग फ़ारसी चांट कहते हैं, इसको कोठी फ़ारसी भी कहा जाता है, कोठी फ़ारसी भी कहा जाता है, हिजड़ा फ़ारसी भी कहा जाता है। फ़ारसी का वर्ड कॉमन है इसके अंदर। और ये बहुत पुराने वक्तों से ये इन्वेंट हुई थी दरबारों में, क्योंकि ख्वाजा सराओं का जैसे आपको पता है ना कि वो जनान खानों की भी रखवाली करते हैं और वो मर्दान खानों की भी रखवाली करते थे, वो दरबारों में भी जाते थे, यानी कि वो कोर्ट में भी जा सकते थे।
तो ये इन्वेंट कहाँ पे हुई? हम्म।
क्योंकि ख्वाजा सरा से, क्योंकि ख्वाजा सरा के पास औरत के साथ जिनसी रब्त रखने की, तौलीद करने की, यानी कि बच्चा पैदा करने की सलाहियत नहीं है, तो उससे पर्दा भी वाजिब नहीं है। एटलीस्ट मुग़ल ज़माने में और तालपुरों में और लोधियों में ये कॉन्सेप्ट मौजूद था और जायज़ कॉन्सेप्ट था।
गैर महरम वाला कोई चक्कर नहीं है।
बिल्कुल, क्योंकि वो ख्वाजा सरा है, मर्द वो है नहीं।
हाँ, ख्वाजा
तो वहाँ पे अब मर्द भी मौजूद हैं, औरतें भी मौजूद हैं, और ख्वाजा सराओं के पास है राज। और ख्वाजा सराओं का सिर्फ एक काम है और वो सबसे बड़ा काम है बादशाह की हिफाजत, अलम पाक की हिफाजत, बिकॉज़ हम मौलाई भी हमेशा से रहे हैं, और राजदारी। राजदारी, किसी औरत का राज जानी हो बेशक, तुमसे फाश नहीं होना चाहिए, अनलेस को तुम्हें पता है कि तुमने किसको बताना है।
अच्छा,
मलका की कोई बात है, किसी रानी की कोई बात है, और वो मजबूरी है तुम्हारी बादशाह को बताना, बादशाह सलामत को बताना, मजबूरी है तुम्हारी, वरना भी फैसला तुम्हारा है। तुम ख्वाजा सरा हो, तुमने बचपन से लेके अब तक गुजारी है दरबार में, तुम राजनीति समझती हो, तुम्हें पता है किसका किसके साथ क्या रिश्ता चल रहा है, किसकी किसके साथ क्या पॉलिटिक्स चल रही है। ये बात बादशाह को बताऊंगी, बादशाह की दूसरी बीवी को पता चलेगी तो क्या मसला होगा क्या नहीं होगा। ये कॉम्प्लिकेशंस है ना, ये समझ बूझ किसका काम था? ख्वाजा सरा का। It requires a lot of emotional intelligence, and what does this require? राजदारी, पर्दादारी। तो हम लोगों ने अपनी एक ज़बान ईजाद की हुई थी और ये दरबारों में बोली जाती थी। ये गैर दरबारी ख्वाजा सरा को ज़बान नहीं आती थी,
अच्छा,
ये गैर दरबारी ख्वाजा सरा की ज़बान नहीं।
विद इन द ख्वाजा सराज भी स्पेसिफिक लोग।
हाँ, सिर्फ जो दरबार में काम करता है, दरगाह वाले ख्वाजा सरा को ये ज़बान नहीं आती थी।
हम्म
जो थिएटर करता था सड़क पे, जो कहानियाँ ना गुरु थे जो पहुँचाते थे, उनको ये ज़बान नहीं आती थी। ये दरबार वाले ख्वाजा सरा को आती थी, ये उसकी ज़बान थी। तो वो ख्वाजा सरा ख्वाजा सरा से इस ज़बान में कम्युनिकेट करेगा ताकि किसी और को समझना। और ख्वाजा सरा इस मामले में बड़े पक्के थे।
काइंड ऑफ साइफर।
आपको मीर सादिक की मिसाल मिलती है, मीर जाफ़र की मिसाल भी मिलती है, मर्द थे। हिंदुओं में भी आपको मिसालें मिलती हैं जो उन्होंने अपने राज लीक किए, नक्शे लीक किए ताकि गोरा आके हमला कर सके। इतनी बड़ी तारीख है ना कॉलोनाइजेशन की, कितने साल चली है, एक ख्वाजा सरा की आज तक मिसाल आई है।
ढूंढ के दिखाएं, एक ख्वाजा सरा को निकाल के दिखाएं जिसने बादशाह का कोई राज लीक किया, महल के किसी दरवाजे का बताया किस दरवाजे से हमला करोगे तो दाखिल हो सकोगे। नहीं, क्योंकि we are loyal people, loyalty हमारी घुट्टी के अंदर होती है। उसके बाद हुआ ये कि जब बरतानवी साम्राज्य आया तो उन्होंने चार कवानीन लगाए बतदरीज तरीके से। Number one criminal tribes act one कि ख्वाजा सरा होना ही जुर्म है। Number two criminal tribes act two, Khwaja सरा होना जुर्म है, और ना सिर्फ जुर्म है, कोतवाल के पास सुबह शाम अटेंडेंस लगानी है, और अगर घाघरा पहनोगे, चुन्नी ढकोगे तो दस साल की कैद है, दो साल की कैद है सॉरी, और कोड़े मारे जाएंगे। फिर सेंसस एक्ट कि बर्रे-सग़ीर पाक व हिंद के अंदर मर्द और औरत गिना जाएगा, ख्वाजा सरा गिना ही नहीं जाएगा। और लास्ट में द कंटेजियस डिजीज़ एक्ट कि ये जो लोग हैं इनको बीमारियाँ हैं, इनकी बीमारियों से लोगों को बीमारियाँ लगने का ख़तरा है। लंदन में हमने ऐसे देखा है, इन सबको दूर शहरों से दूर कर दो, इनको दूर दूर इनकी बस्तियों के अंदर भेजो। तो जब वो ख्वाजा सारे ख्वाजा सरा जब इकट्ठे हो गए, दरबार का ख्वाजा सरा, दरगाह का ख्वाजा सरा, थिएटर का ख्वाजा सरा, सबको साथ रहना पड़ा। तो फिर वो हम एक आलम गैब में चले गए, एक तरीके से गैबत में चले गए। और उन्होंने हमारे जो बड़े बुज़ुर्ग ख्वाजा सरा थे, जो दीन के भी करीब थे, जिनको कॉन्सेप्ट ज़्यादा पता थे, उन्होंने सबको बोला कि मौला ने फरमाई थी वाली बात कही थी कि जब आपको किसी को आपकी समझ नहीं आ रही ना, तो फिर आपको सबको समझाने की ज़रूरत भी नहीं है। ये हमारी ज़बान है, अब हम इसी में बात करेंगी, और जब तक हमें लोग समझेंगे नहीं हम उनको अपनी बातें नहीं बताएंगे। और यूँ फिर फ़ारसी चांट जो है वो कॉमन हो गई। अब वो हर ख्वाजा सरा बोलता है और ख्वाजा सरा की पहचान है। अगर आपको फ़ारसी चांट नहीं आती है, हम आपको ख्वाजा सरा नहीं मानेंगे।
अच्छा, ये इसके लिए कोई इंस्टीट्यूट है या फिर ये कहाँ से मतलब?
ओरल हिस्ट्री, गुरु बनेगा, गुरु का काम है सिखाना आपको।
अच्छा,
गुरु का गुरु नहीं, गुरु का काम ही क्या? गुरु अगर नहीं सिखाएगा, गुरु अगर ओरल, गुरु अपनी तारीख।
अच्छा, गुरु की क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती हैं?
देखिए, गुरु बाप भी है, गुरु माँ भी है, ठीक है। गुरु ने ख्याल भी रखना है, गुरु ने तसव्वुफ़ के भी करीब लाना है। मैं सिंधियों में हूँ, क्योंकि सिंधियों में तो हमारे यहाँ तो ही है, हम लोग, मैं बोला हम पुराना घराना है, पुराने घरानों में रवायात चलती हैं। गुरु ने रवायात सिखानी है, गुरु ने रसूमात सिखानी है, गुरु ने तमद्दुन सिखाना है, तहजीब सिखानी है, गुरु ने ज़बान सिखानी है, तरीक़त सिखानी है कि कैसे उठ बैठ तुमने करनी है, समझ बूझ देनी है, मुआशरत सिखानी है गुरु ने।
जस्ट लाइक अ फादर
और अ मदर, कि जैसे मैं बोलूँ कि इस तरह के जी मैं मैं इस लड़के से शादी करना चाहती हूँ, मुझे ये बहुत पसंद है, मैं इसके बगैर नहीं रह सकती, मैं इसकी बेगम बनना चाहती हूँ, मैं इसकी बेगम बन के इसके साथ रहना चाहती हूँ।
हाँ।
तो गुरु मुझे आके बोलेगा कि मेरी गाल सुनो, मैं जितनी जितना बोलना बोल लो, बिल्कुल ठीक सोच रही हूँ, आओ मैं तुम्हारा लहंगा ख़रीद के आऊँ, लहंगा पहनो, मेकअप करो, मैं तुम्हारा मेकअप करती हूँ, तस्वीरें खिंचवाओ, तो उसके साथ बैठ के तस्वीरें खिंचवाओ, मगर पुत्र तू कुड़ी नहीं है, तेरा ब्याह नहीं हो सकता।
शादी तुम्हारी इसके साथ नहीं होगी, शादी उसकी होगी और एक औरत के साथ ही होगी।
And what if one violate the the connection के वो गुरु की बात नहीं मानता, वो कहते हैं मैं कोई बात नहीं मान रहा, तो फिर ये
तो फिर दंड है, सज़ा है, फिर
क्या सज़ा है?
कुछ भी हो सकती है।
नहीं, सज़ा से मुराद मेरी ये है कि देखें, जैसे अब हम तो कहते हैं ना कि जो भी हो जाए, लड़ाई भी हो जाए, तो माँ बाप को तो नहीं छोड़ा जा सकता, तो गुरु चेला सिस्टम में भी गुरु को नहीं छोड़ा जा सकता, या गुरु आपको गुस्से पे आके कहते कि ठीक है अगर तुमने मेरी बात नहीं माननी तो अब आप तलाक।
तलाक है यानी करना जिस तरह से होता है, हमारे यहाँ भी होता है, मगर ये बहुत एक्सट्रीम है।
अच्छा,
गुरु का किसी चेले को छोड़ना बहुत एक्सट्रीम है, अगेंस्ट द नॉर्म्स नहीं है, बहुत एक्सट्रीम है।
अगेंस्ट द नॉर्म्स है,
ये बहुत से और गुरुओं की मौजूदगी में होता है और बताई जाती है, वजूहात बताई जाती हैं पूरी की पूरी, और बाकी गुरु फिर अपनी उसमें से देते हैं कि हम एग्री करते हैं इस बात से कि इस चेले को रखना अब नामुमकिन हो चुका है।
अच्छा, तो वो चेला फिर दोबारा किसी और गुरु को अडॉप्ट कर सकता है?
यस, वो ही करता है, वरना फिर वो क्या होगा उसका।
तो फिर एक मतलब एक
वो करना ज़रूरी है, वो करना ज़रूरी है। उस चेले का बोलना कि मैं किसी और गुरु का भी सामने आना ज़रूरी है कि इनके मसाइल चल रहे हैं आपस में, मैंने इनकी सारी बात सुनी है, ये गुरु इस चेले को और नहीं रख सकता, इनकी आपस में अनबन है, मैं ये चेला रखना चाहती हूँ, तो मैं इस गुरु से वो चेला ले रही हूँ।
तो जो वो पहले वाले गुरु हैं उनका कोई एतराज़ नहीं है।
असूली तौर पे नहीं होना चाहिए, एतराज़ कभी कभार होता भी है।
अच्छा,
ये हमारे अंदर के मैटर्स हैं जैसे होते हैं, तो ये हम सॉल्व सॉर्ट आउट कर देते हैं, लेकिन नॉर्मली एतराज़ नहीं होता। फैसला होता है जब वीडियो बन, अब तो वीडियो बनाते हैं हम बाकायदा कि सनद रहे, कि प्रूफ रहे इस चीज़ का।
अच्छा, एक और बड़ा क्रिटिकल सा क्वेश्चन है कि एक आम तासुर ये है कि तदफीन के तौर पे, तदफीन के वक्त सॉरी, मिथ है कि गुरु चेले को कह की, की तदफीन का इंतज़ाम करता है या चेला गुरु की, तो वो एक मिड नाइट को की मिड नाइट किया जाता है ये सब कुछ, ये क्यों किया जाता है मिड नाइट?
बिल्कुल सही कह रहे हैं, अब किया जाता है मिडनाइट, क्योंकि गोरकन इजाज़त नहीं देता, इसमें हमारा कुछ भी नहीं है, क्योंकि गोरकन ने कहा होता है कि जो खुसरों का आएगा अभी यहाँ पर जनाजा तो लोग माइंड करेंगे, जिनकी कब्रें हैं वो माइंड करेंगे, दुनियादार आके बोलेंगे खुसरे को क्यों दफन किया इधर। ये वजह है,
अच्छा, इसका मतलब ये हर
ये आपका मुसलमान मुआशरा वजह है जो कि हम लोगों को कब्र भी वो पाँच फुट की ज़मीन, वो छः फुट की ज़मीन भी सुकून से हासिल करने नहीं देता, और ज़मीन में भी हमें जाके आधी रात को दफन किया जाता है। इस वजह से इसमें कोई हमारी रसूमात नहीं है। ये नहीं कि नहीं ख्वाजा सरा क्यों गया तो ख्वाजा सराओं का अपना कल्चर है, उनकी अपनी कुछ शरीयत है, उन लोगों ने खुद से फैसला किया कि नहीं हम तो आधी रात को दफन करेंगे क्योंकि हमारे फरिश्ते आधी रात को उतरते हैं। हर किसी कोई बात नहीं है। गोरकन ने कहा होता है, दुनियादारों ने कहा होता है कि दिन के टाइम अगर लाओगे तो लोग एतराज़ करेंगे, लोग नमाज, लोग दुआ करने आए हुए होते हैं, लोग देख लेंगे तो लोग एतराज़ करेंगे साढ़े कब्रिस्तान च खुसरा दफना देता।
वैसे ऐसा कोई इंसिडेंट रिकॉर्ड भी हुआ है ये ये
मल्टीपल हर ख्वाजा सरा का इंसिडेंट ये इंसिडेंट है। आज तक एक ख्वाजा सरा तमीज़ से दफन नहीं हुआ अनलेस कि उसके माँ बाप, जी जी, अनलेस कि उसके माँ बाप या उसके अपने घर वाले उसको दफन कर रहे हो।
अब हम मिड डे की बात कर रहे हैं।
हम्म।
अगर मेरे माँ बाप मुझे दफन कर रहे हैं ना, लड़का करके, लड़का कह के या औरत कह के, जो भी लड़का कह के यूजुअली किया जाता है, तो कोई एतराज़ नहीं करेगा।
ठीक है,
खुसरे जा रहे हैं ना अगर दफन करने के लिए, तो फिर एतराज़ होगा, फिर बोलेंगे आधी रात को लेकर आओ।
इसके इंतज़ामात कौन करता है? जैसे हमारी फैमिलीज़ में या जैसे नॉर्मली तो ये होता है कि पेरेंट्स कर रहे होते हैं, तो ये किसके ऊपर ड्यू होता है सब कुछ?
हमारा जिसको हम लोग घर कहते हैं, जो हमारा घराना होता है, उसमें हमारे गुरु भाई होते हैं, यानी कि मेरे गुरु के बाकी चेले, और और हमारे गुरु हो गए, और फिर मेरे गुरुओं के गुरु भाई हो गए, जिनको हम गुरु चाचा कहते हैं या गुरु ताया कहते हैं, वो सारे हमारी हमारी अरेंजमेंट्स वगैरह करते हैं, गुस्ल भी वही देते हैं।
अच्छा मेहरब, आपका कभी दिल किया है कि आपका कोई बच्चा हो?
हरगिज़ भी नहीं। बच्चा हो बेबी, पेरेंट बनने का होता है, बायोलॉजिकल तो पता है, बचपन से पता था कि नहीं होने, तो कभी दिमाग उस तरफ गया ही नहीं।
लेकिन अंदर से वैसे कभी ये फीलिंग कि मेरा कोई औलाद हो मेरी?
नहीं, मैंने दो साल गायनोकोलॉजी में गुजारे हुए हैं, तो मुझे बहुत डर लगता है प्रेगनेंसी के और डिलीवरी के अमल से अपने लिए, यानी कि मेरा प्लस मेरा यूट्रस नहीं है, नहीं मैं मुझे पता है मैंने प्रेग्नेंट होना नहीं है, और लड़कों वाली रिप्रोडक्शन मैं कर नहीं सकती, वो भी मुझे हमेशा से पता है। सो मैं कभी दबाव उस तरफ गया ही नहीं ना, फिर तो वो फैंटेसी है, यानी कि ये है ही नहीं, वो चीज़ ही नहीं है, वो सॉफ्टवेयर ही नहीं है मेरे अंदर। अडॉप्ट करके I would love to, I would love to, लेकिन पाकिस्तान में अडॉप्शन इम्पॉसिबल है, सिंगल पेरेंट्स के लिए तो बहुत इम्पॉसिबल है।
hmm. लेकिन शायद उसमें दोबारा आपको एक चैलेंज आए अडॉप्शन में
ख्वाजा सरा माँ या ख्वाजा सरा बाप उस बच्चे के लिए तो नहीं कि नहीं, नो, जो चीज़ें इम्पॉसिबल मुझे लगती है मैं उनकी तरफ जाती नहीं हूँ।
उस बच्चे के लिए, कभी किसी रूम में आपको अकेले छोड़ दें चंद घंटों, बल्कि चलें चौबीस घंटे के लिए, और आपसे इंटरनेट भी ले लें, फूड मील अवेलेबल है आपके लिए, इंटरनेट और मोबाइल नहीं है, टीवी भी नहीं है, तो किसके साथ रहना पसंद करेंगे?
चौबीस घंटे के हम्म Engineer Mohammad Ali Mirza, amazing man, absolutely amazing man. और कुछ चीज़ों के ऊपर उनकी जो फ़िलासफ़ी है वो मुझे बहुत फैसिनेट करती है, क्योंकि वो मेरी जो फ़िलासफ़ी गुजरी है उसके बहुत बरक्स है, और मुझे ऑपोजिट्स बहुत अच्छे लगते हैं, मुझे होमोजिनी बिल्कुल भी नहीं अच्छी लगती।
I was literally not expecting this answer from your side.
Yeah, yeah. He's absolutely amazing. I really, I really, really enjoy what he has to say.
Yes, he is.
और मुझे तज़ादात बहुत पसंद है, बहुत ज़्यादा, कि मैं कुछ और कह रही हूँ और दूसरा इंसान कुछ और कह रहा है। और ऑल्दो मुझे लगता है कि मेरी और उनकी अग्रीमेंट है 99.99% चीज़ों के ऊपर। देखिए, मेरे बारे में जो कुछ कहा गया है ना, वो और जो मैं सोचती हूँ, इनमें ज़मीन आसमान का फ़र्क है, नंबर वन। नंबर टू, मैंने खुद जो कुछ कहा है बहुत से अपने पिछले पॉडकास्ट के ऊपर, वो मैंने एज ए कमेडियन कहा, वो मेरी मेहरब मोइज़ वो एक एक्ट के अलावा एक्ट भी है और वो मेरी एक कॉमेडिक एक्ट है कि जी मैं अपनी कॉमेडी एक्ट को इंट्रोड्यूस करा रही हूँ।
एक्ट किया है।
मेरी डर्टी कॉमेडी हुआ करती थी, मैं एक खुद एक पर्सपेक्टिव से आ रही हूँ उसके अंदर। मुझे मुझे परफॉर्म करना है तो मुझे शुमाइला भट्टी परफॉर्म करनी है या मुझे पुदीना चटनी परफॉर्म करनी है। और अब मौलवी, मैं मौलवी तो मैं बल्कि नहीं कहना चाहूँगी, मैं इसको आ, मैं इसको बोलनी चाहूँगी इंग्लिश मीडियम राइट विंगर्स या इंग्लिश मीडियम सलाफीज़, वो जो कि मेरे ख्याल से चेहरा है झूठ का इस वक्त। अगर मुसलमान कौम के अंदर अगर हम लोगों ने झूठ को सिग्निफाई करना हो ना तो वो तबका है।
अच्छा, क्या एक ख़ास बात है इंजीनियर साहब की, अगर स्पेसिफिक कर दे तो?
आई थिंक ही उनका first of all thought process, जिस तरीके से वो थॉट को कंस्ट्रक्ट करते हैं वो बहुत अच्छी है। नंबर टू, अब अगर उस थॉट प्रोसेस की मैं हिस्ट्री में जाऊँ, यानी कि अगर एक इंसान की मैं सोच को देखूँ ना, तो मुझे ये भी देखना है कि ये सोच किस इलाके में, किस दौर में पैदा हुई है। आजकल के दौर में जहाँ पे पोलराइजेशन इतनी कॉमन है, जहाँ पे पाकिस्तान में पर्टिकुलरली सुन्नी और शिया के बीच में एक बहुत बड़ा वेज पुश किया गया है, यू गेट इट, एक डिलिबरेट हम लोगों ने एक एक सुन्नी आइडेंटिटी क्रिएट करने की कोशिश की है इन ऑपोजिशन टू शियत, in opposition to the love for अहले बैत। ये हमें वाज़ेह तौर पर नज़र आता है, मैं झूठ नहीं कह रही। पाकिस्तान में स्पेसिफिकली पोस्ट नाइनटीन एटीज़, पोस्ट ज़िया, ये पॉलिटिकल टूल रह चुका है। उसमें इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा का सामने आना और एक इतनी दरमियान की बात करना, और दरमियान की बात भी ऐसी नहीं कि उन्होंने इधर का भी थोड़ा सा उठाया, इधर का भी थोड़ा सा उठाया। और
मैंने उस स्ट्रेट वो तो दरमियान से आपकी क्या मुराद है?
दरमियान से मेरी मुराद ये है कि वो कैसे एक सुन्नत, क्या कि वो सुन्नी होने के बावजूद वो कैसे अहले बैत की बात करते हैं, ठीक है, वो कैसे मौला की बात करते हैं।
हाँ ठीक है,
तो यानी कि that is brilliant, that is path breaking. अच्छा, मुझे उनका ख्वाजा सराओं पे पर्सपेक्टिव बहुत अच्छा लगता है। उसको हम लोग मॉडर्न इंग्लिश टर्म के अंदर सेलिबेसी कहते हैं ना।
कंट्रोवर्शियल है वैसे वो भी।
कौन नहीं है?
अच्छा चलें, अगर ये क्लिप हमारा, वैसे मैंने पॉडकास्ट किया है इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के साथ भी, तो ये उन तक पहुंच जाए तो मुझे मुझे यकीन है कि आप लोग ज़रूर बैठेंगे साथ। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलें।
ज़रूर ज़रूर।
Are you fame hunger?
एक थोड़ा सा है तो सही, डिनाई करना झूठ होगा। और मैं ये भी कहना चाहूँगी कि फेम हंगर नहीं है, फेम एडिक्शन है।
अच्छा,
फेम इज़ एडिक्टिव.
मेरे आपके पास वोकेबलरी इतनी स्ट्रॉन्ग है कि आप बड़ा प्रिसाइजली चीज़ों को जो है ना पूरे मुद्दे को कन्वर्ट कर देती हैं अपने अल्फाज से।
मेरे ख्याल से वोकेबलरी से कम मेरे पास एक्सपीरियंशियल रियलिटी है। मैं एक्सपीरियंस करके गुजरी हुई हूँ ये चीज़ें, और मैं दो एडिक्शंस में से गुजरी हुई हूँ, तो मैं एडिक्शन को बहुत करीबी तौर से जानती हूँ। और एक अच्छी चीज़ नहीं होती एडिक्शन। एडिक्शन बहुत चैलेंजिंग होती है। I think addiction is one of the toughest things to overcome.
क्योंकि एडिक्शन में साइमल्टेनियसली आपको गिल्ट और नदामत भी हो रही होती है और आपको मज़ा भी आ रहा।
Any kind of addiction और
Any kind of addiction. Addiction को मैं एक सब्जेक्टिव टर्म के तौर पे यहाँ पे इस्तेमाल कर रही हूँ फॉर एनी थिंग। वो किसी फ़लसफ़े की भी हो सकती है, वो किसी सोच की भी हो सकती है, वो किसी सब्सटेंस की भी हो सकती है, लेकिन let's make it specific to a substance. तो एडिक्शन में सोशल मीडिया की एडिक्शन है आजकल, बाकायदा इस पर साइकेट्रिक पेपर्स अब आ चुके हुए हैं। तो मुझे लगता है fame is very addictive. Fame का हिट चाहिए होता है आपको, एक एड्रेनलिन का हिट चाहिए होता है, ठा एक मज़ा तो आता है ना।
और जब बंदा डीफेम होता है फिर क्या होता है पता है?
बहुत बुरा लगता है, बहुत बुरा लगता
सुसाइडल अटेम्प्ट्स और थॉट्स।
है, बहुत बुरा लगता है। It's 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 very terrible. I have been through that as well. Suicidality से तो मैं नहीं गुजरी डी डेफेमेशन के अंदर
लेकिन आपने देखा होगा वैसे बड़े आर्टिस्ट ने, एक्ट्रेस इंडिया में दूसरी जगहों पे किया है ये डीफेम होने के ऊपर।
या मैंने इसलिए अभी तक नहीं किया और अल्लाह मुझे बचाई रखे इस चीज़ से, अभी तक तो बचाए रखे। कोई फेम मेरा कभी प्राइमरी पर्पज़ नहीं था, सेकेंडरी ज़रूर था। फेम हंगर जिसका आपने जिक्र किया ना, बुनियादी भूख मुझे, यानी कि अगर मुझे भूख लगी हुई है तो पुलाव की लगी हुई है, सलाद की नहीं लगी हुई। फेम मेरा सलाद है या रायता है, तो वो साथ आ गया तो ठीक है।
अच्छा, सेकेंडरी है, बाय प्रोडक्ट है, आ गया तो ठीक है।
और मुझे फेम हमेशा बाय प्रोडक्ट के तौर पे ही मिला।
हाँ।
मैंने तो अगर आप गौर करें तो मैं तो बहुत ज़्यादा फेमस हो सकती थी।
हाँ।
मेरी कोई डर्टी कॉमेडी अभी तक ऑनलाइन नहीं है मेरे अपने प्लेटफॉर्म से। इंडियंस के आपने देखे मिलियंस ऑफ व्यूज़ हैं। ये वो जो मेरी शहजाद गयास के साथ मैंने एक दफ़ा पुदीना चटनी की एक वीडियो रिकॉर्ड की पेंडेमिक के दौरान, वो भी क्योंकि लोग घरों में बैठे हुए बोर हो रहे थे, तंग हो रहे थे, तो हमने अपनी तरफ से वो किया कि यार तू भी बड़ा कॉमेडियन है, मैं भी बड़ी कॉमेडियन हूँ, तेरे भी शोज़ ज़्यादा चलते हैं, मेरे तो खैर फुली सोल्ड आउट शोज चलते थे ना उस ज़माने में।
हाँ।
पुदीना चटनी का तो नाम था, जो लोग स्टैंड अप कॉमेडी से जिनका ताल्लुक है उन सबको पता है कि एक ही बंदी है जो ड्रैग कर रही है, एक ही बंदी है जो डर्टी कॉमेडी कर रही है, फिर इस लेवल के ऊपर कर रही है कि वो गलाज़त के कोई दसवें आसमान से भी आगे है। तो वो है, और वो वीडियोज़ अपनी नहीं रिकॉर्ड करने देती और वो इंटरनेट पर कुछ भी नहीं डालती। अगर मैंने डाला होता और इंग्लिश सब टाइटल्स मैंने आज किए हुए होते तो शायद आज मैं भी किसी लेवल के ऊपर होती, मगर मुझे वो चाहिए ही नहीं था, क्योंकि मुझे पता था कि उसमें मेरी बेइज्जती भी बहुत हो गई है, उसमें लोगों को समझ भी नहीं आएगी।
हाँ।
तो एक मैंने वीडियो बना दी शहजाद गयास के साथ, और उस वीडियो के तवस्सुत से आज कितने लोगों का सोशल मीडिया के ऊपर कारोबार चल रहा है।
हाँ।
तो फेम हंगरी अगर मैं होती तो I would have primarily worked towards fame. I have never, I haven't.
कभी आप बिल्कुल अकेली हो, तन्हा, कोई भी आपके इर्द गिर्द नहीं है और आप अकेली बैठ के सोच रही हैं, तो आपको क्या लगता है, क्या थॉट्स आती हैं कि मेहरब जो है वो उसकी तकमील कब होगी? मुझे लगता है आप अभी भी प्रोसेस में हैं,
बहुत शदीद प्रोसेस में हूँ, बहुत ज़्यादा प्रोसेस में हूँ। मेरा कुछ भी डेफिनेटिव नहीं है अभी तक।
आपको डेस्टिनेशन ही नहीं पता।
है तो सही, पर डेस्टिनेशन जो पता होती, डेस्टिनेशन जो पता होती, फिर मसला ही क्या था।
अच्छा चलें, कॉम्प्रोमाइज्ड डेस्टिनेशन क्या है?
कॉम्प्रोमाइज्ड डेस्टिनेशन तो बड़ी खूबसूरत है वो भी। कॉम्प्रोमाइज डेस्टिनेशन ये कि पहाड़ हो, पास एक नदी बह रही हो, ज़रख़ेज़ ज़मीन हो। ज़रख़ेज़ नहीं है तो हमने हल चला चला के कर दी है, खाद डाल डाल के कर दी है ज़रख़ेज़। सब्जियाँ उगाएँ अपनी, बकरियाँ रखूँ थोड़ी सी, एक दो मझे रखूँ, मुर्गियाँ रखूँ। नाखुश हैं जो लोग ज़िंदगी में, जो धुतकारे हुए हैं, जो मानी की तलाश में हैं, जिनको समझ नहीं आ रही दुनिया की, आ जाए साढ़े वाला, आ जाओ जी वाह। रेन वाटर हम जमा कर रहे हैं, एक फुल ग्रीन इकॉनमी है चल रही है। रात को बैठते हैं, आग लगाते हैं, रबाब बजाते हैं, मौसीकी करते हैं, कलाम सुनते हैं, कभी कभी गज़लें सुनते हैं, कभी मज़हब की दीन की बात हो जाती है, कभी खुदा की, जो बात चल पड़ी वो चल चला दो बात सारी। एक आश्रम है हमारा दुनिया से दूर, जिसने आना है जिसने जाना है जाए। बस ये है कि उस इलाके की, उस जगह की, उस आश्रम की जो पासदारी है, उसकी जो राजदारी है, उसकी बका है, उसका ख्याल रखें वाइल you are there. इस तरह किसी कोई चीज़ करना चाहती हूँ ज़िंदगी में, राहत के सबसे।
तो ये कब करेंगे?
ये कॉम्प्रोमाइज़ डेस्टिनेशन है।
हाँ, कॉम्प्रोमाइज्ड है, एग्री। कब करने की, कब, क्या बैरियर्स क्या आ रहे हैं? आज जाएं, जाके कोई जगह लें, बैठ जाएं।
मैंने अपने अब्बू को बोली ये वाली बात, मेरे अब्बू ने मुझसे पूछी थी पोस्ट ट्रांजिशन ये वाली बात। अम्मी अब्बू बेचारे मेरे ने, वो भी मेरे वो ही हैं जिसे कहते हैं ऐनी शाहिद ही हैं एक तरीके से, मुझे देख ही रहे हैं। अगर देखते हैं हम जितना कर सकते थे हमने किया तुम्हें प्रोटेक्ट, सत्रह साल की उम्र तक, अठारह साल की उम्र तक। अब उससे आगे फिर हमें जहाँ तक हम बचा सकते थे हमने बचाया, और बचाया, वाकई में बचाया, वरना मैं भी किसी ढेर पे मरी पड़ी होती ना आज।
हम्म।
माँ बाप के साथ रही हूँ, स्कूलों कॉलेजों में गई हूँ, तमीज़ तरीके से रही हूँ, वरना तो नहीं छोड़ते ख्वाजा सरा बच्चों को या ट्रांसजेंडर बच्चों को। तो वो भी अब देखती है। अब्बू को मैंने बोला उस दिन, मैंने अपने अब्बू ने मुझसे पूछा क्या चाहती हो आगे, तो मैंने अपने अब्बू को ये वाली सारी की सारी कहानी सुनाई। इतने स्वीट है मेरे अब्बू ना, ये भी एक दो तीन हफ्ते की पहले की बात है। उन्होंने मुझे बोला कि जो गाँव पे हमारी ज़मीन नहीं थी जो कट्ठे के पास है, हमारे यहाँ कट्ठे कहते हैं, जो पानी खड़ा हुआ होता है एक जगह पे, हिंदको स्पीकिंग लोग हैं हम लोग, बड़ी प्यारी ज़ुबान है हमारी। तो उन्होंने बोला उधर मैंने ये पैसे खर्च करके तो एक बाड़ा बनाया है, बांडी बनाई है, बाड़ा कहते हैं हम उससे। तो उसमें दो बकरियाँ भी उन्होंने डाली क्योंकि मुझे बकरियाँ बहुत पसंद है, मुझे बचपन से बकरियाँ बहुत पसंद है, तो मेरे लिए बकरियाँ भी तो दो रखी गई हैं। और सर्दियाँ जैसी ख़त्म होंगी तो हम लोग इंशाअल्लाह ताला मुर्गियाँ भी लेकर आएंगे वहाँ पर। तो उन्होंने बोला ये सिस्टम मैंने कर दिया, बिजली उधर नहीं आती, गैस उधर नहीं आती, बाकी तुम देख लो। मैंने कहा बस अब अपने मैं वेटरनेरियन दोस्त लेकर आऊँगी, वो ज़रा कुछ हल्का फुल्का सेटअप करेंगे, फिर आगे हम देखते हैं ज़िंदगी में ये कर पाते हैं कि नहीं। शुरुआत तो है, मुर्गियाँ बकरियों से शुरू करूँ।
हाँ करें।
मैं बहुत देही हूँ, मैं बड़ी लोकल, मैं बड़ी अवामी हूँ।
अच्छा वैसे अपनी ज़ात को लेके तो आप बहुत दफ़ा आपने ज़िक्र किया, मैं यहाँ पे परेशान हुई, मुझे ये चैलेंज आया, बीला वाली स्टोरीज़ और फिर सोसाइटी के चैलेंजेस और फिर आपके जेंडर के ऊपर डिस्कशन। कभी कोई फ़ैसला करते हुए आपने उस फैसले को ना चाहते हुए इसलिए किया हो कि आपको लगे कि यार यहाँ पे जो है ना मेरे पेरेंट्स का मेंटल पीस जो है वो कॉम्प्रोमाइज़ हो रहा है, तो मुझे नहीं करना, और फिर अब आपको हो कि यार वैसे ये नहीं भी करना चाहिए और आपको रिग्रेट भी हो उस डिसीजन पे, ऐसा क्या था?
हम्म। टेस्टोस्टेरोन थेरेपी, मैस्कुलिनाइजिंग थेरेपी मुझे नहीं करानी चाहिए थी, मुझे नहीं करानी चाहिए थी। मैंने बर्बाद कर दिया अपने जिस्म को, मैंने ज़िंदगी को कोई दस साल खोए हैं उसके अंदर, और कोई सिखाने वाला नहीं था उस वक्त, कोई बताने वाला नहीं था, कोई किताबें, वो जो डब्ल्यू एच ओ का ब्लूप्रिंट जो मैं बता रही हूँ ना, जिसके तहत फिर मेरी अभी वाली ट्रांजिशन थेरेपी हुई है।
मेरा सवाल क्लियर है ना आपको कि ये फिर पेरेंटल प्रेशर था आपके?
नहीं नहीं, पेरेंटल प्रेशर नहीं था, बेचारे मेरे अम्मी अब्बू बहुत अच्छे हैं, उन्होंने नहीं कहा, उन्होंने ये ज़रूर बोला लड़के बन के रहो, मगर उन्होंने ये नहीं कहा कि टीके लगवा के लड़के बन के रहो। वो तो मैं उस चीज़ को ज़रा सा एक्स्ट्रा लेके गई, and then they felt very guilty about it. आपको पता है बहुत थोड़े पेरेंट्स हैं पाकिस्तान के अंदर जो औलाद को बिठा के बोलते हैं I am sorry. मेरे पेरेंट्स ने मुझे बिठा के बोला we are sorry,
Sorry for what?
sorry for all that you gone through, कि शायद हमें बेहतर पता होता तो हम ये ना होने देते, हम हमें बेहतर पता होता तो हम अठारह साल की उम्र में तुम्हारी ट्रांजिशन थेरेपी करवा देते, या बचपन में करा लेते, या मिड टीन्स में करा लेते, मगर तुमने भी तो कभी जिक्र नहीं, मैंने भी तो कभी जिक्र नहीं किया ना। जैसे अब आजकल के बच्चे, हम मुझे ट्रांसजेंडर की टर्म ही बाईस साल की उम्र में जाके पता चली है। यकीन मानेंगे आप, मैंने ट्रांसजेंडर की टर्म ही नहीं सुनी हुई थी उससे पहले, टर्म ही नहीं पता थी मुझे।
लेकिन आपको टर्म शायद नहीं पता थी, लेकिन मेरे ख्याल में जो स्कूल कॉलेज के दौर में लोग आपको बावर तो कराते होंगे खुसरा।
खुसरा, हाँ हाँ सीधा।
अच्छा, स्ट्रेट।
मैंने अब यही हम लोग माँ अम्मी अब्बू मामा पापा दूध दूध पानी खाना के बाद छठा लफ्ज़ ही मैंने खुसरा सीखा। ये मेरी नर्सरी क्लास में शिकायत लगी थी घर में।
पेरेंट्स ने किस एज तक छुपाया ये?
अभी तक
स्टिल
मैंने बताया दुनिया को, मैंने बताया, पेरेंट्स ने नहीं बताया, ये मैंने बताया। पेरेंट्स की अभी तक किसी से बात नहीं हुई, उन्होंने अभी तक किसी को भी नहीं कहा। लोगों ने बोला फ़ोन करके कि हमने सुना है कि इस तरह उसने ऑपरेशन करा लिया, तो ऑपरेशन करा के तो इस तरह लड़की बन गई है, तो हमें बहुत अफसोस हुआ है। पेरेंट्स अभी चुप।
लेकिन फिर आपको खुद भी तो लगता है ना, आपकी जो जब आप को एक दफ़ा ये सारा प्रोसेस से ट्रांजिशन हो गई, आपने दाढ़ी आ गई, मुझे मैंने पिक्चर देखी हुई है शायद, सोशल मीडिया पे अवेलेबल हैं। तो मुझे लगता है कि फिर दोबारा आपको किधर वापस नहीं आना चाहिए था। ये आपको लगता नहीं है कि आपसे मिस्टेक हुई है? फिर फिर पेरेंट्स भी खुश रहते, सोसाइटी भी आपको इससे, सोसाइटी तो मोइज़ अवान को ढूंढ रही है ना, मोहम्मद मोइज़ अवान कहाँ गया, मर्द लगती है ना, ठीक है।
सोसाइटी मर्द लगती है हमेशा ना।
तो अब जो है वो तो जो मेहरब मेहरब है उसकी मोइज़ से हो गई लड़ाई, ठीक है, या आप कह लें कि तजाद आ गया, डोमिनेट कर।
नहीं नहीं नहीं, मोइज़ ने रेजिग्नेशन पेपर दे दिया।
अच्छा, रेजिग्नेशन पेपर दे दें।
मैं आपको बताऊं पूरा अमल किस तरीके से हुआ था, थोड़ा पेचीदा है, शायद आपको डर लगे।
हाँ जी बताएं बताएं।
मैं स्प्लिट कर गई थी, मेरे दिमाग में एक स्प्लिट आ गया था। स्प्लिटिंग एक डिफेंस मैकेनिज्म होता है और ये तब होता है जब आपका दिमाग ना बिल्कुल दो हकीकतों को रेकनसाइल ही नहीं कर पा रहा, ठंडा और गर्म को रेकनसाइल ही नहीं कर पा रहा, तब होता है।
हम्म
मैं रेकनसाइल ही नहीं कर पा रही थी, तो मेरी थेरेपिस्ट ने मुझे कराई एक एक्सरसाइज बड़ी ज़बरदस्त, क्योंकि वो डी कॉलोनियल मेथड भी फॉलो करती हैं मेरे साथ। उन्होंने बोला एक चीज़ होती है उसे कहते हैं इनर पार्लियामेंट। अगर तुम ये समझो कि तुम्हारा एक पार्लियामान है, तुम्हारे दिमाग में जो चल रहा है, तो मुझे बताओ कि इस वक्त कौन बोल रहा है। और मैंने मैं गई अंदर और मेरी पर्सनैलिटी सामने आई। मैंने बोला इस वक्त जो बोल रही है ना वो रैशनैलिटी बोल रही है। उसका नाम था बाकायदा, उसका नाम था मिस रैशनैलिटी। तो उसने कहा अच्छा फिर अपोजिशन में कौन है?
yes, very good question.
और हमने अपोजिशन की तरफ मुड़ के देखा और अपोजिशन नाराज़ बैठी हुई थी, वो थी नहीं, अपोजिशन खाली थी। मैंने कहा अपोजिशन तो खाली है। उसने बोला ऐसा तो नहीं हो सकता, कोई तो होगा अपोजिशन में। तो हमने अपोजिशन को आवाज़ दी, तो अब तो अपोजिशन से भी एक आई फिर, और वो जब आई उसने तो कोई कहर ढा दिया। मैंने उसको प्यार से नाम दिया मिस कावसाई, शुगल में हम नाम देते गए ना, मैं खुद ही नाम देती गई, और वो बाकायदा बाहर आती थी। स्प्लिट मूवी देखी है आपने?
नहीं, मैंने देखी स्प्लिट मूवी।
बाकायदा बाकायदा मेरी शख्सियात, मेरे दोस्तों की मुलाकातें हुई थी, मेरे कुछ फैमिली मेम्बर्स की मुलाकातें हुई हुई हैं, सबकी नहीं हुई। कुछ ने कहा हमें डर लगता है हमारे से नहीं मिलवाना, क्योंकि मैंने खुद उनको कहा था। और मुझे एहसास हुआ कि Moiz speaker of the house है, Moiz speaker of the house है, स्पीकर ऑफ the assembly है। मोइज़ पार्लियामान में है ही नहीं उस तरह से डिसीजन मेकिंग में, उसका काम सिर्फ कम्युनिकेट करना है, वो कवर है। और स्पीकर की भी हो गई है बात, स्पीकर ने बोल दिया गल सुनो मेरी, ये मेरी आखिरी पार्लिमानी स्टेंट है, हमें लग रहा है कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस होने वाला है, उनके साथ बिल्कुल वो वाला सलूक हो रहा है।
होने वाला है।
तो ये कुछ अजीब गरीब सा हिसाब है, आओ ज़रा इनकी दोस्ती करवाएं, कुछ करवाएं इनका। तो हमने फिर मिस कावासाई की और मिस रैशनैलिटी की दोस्ती करवाई, miss pragmatism, sorry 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 not miss rationality, miss pragmatism आई, और फिर बाकी शख्सियात आना स्टार्ट हुई। फिर मेरी हम लोग थेरेपी में आगे निकले, बड़े मज़े का अमल आया। मुझे उन्होंने बताया इनसाइड आउट एक कार्टून मूवी है, कि इनसाइड आउट में ऐसे होता है कि एक इंसान के दिमाग के अंदर छः डिफरेंट जज्बात होते हैं।
अच्छा,
तो अगर तुम उसको यूँ विजुअली सोचो, because I am a visual thinker, मैं विजुअलाइज करती हूँ चीज़ें, तो उससे तुम्हें फ़ायदा होगा। मैंने विजुअलाइज किया और मुझे लगा मेरे बहुत ऐसे जज्बात हैं जिनको मैंने दबाया हुआ है। मिस कावासाई जो आई तो मिस कावासाई ने तो मिस प्रैग्मेटिज्म की ना यानी कि बचा के रख दी।
उसने बोला कि ये मिस प्रैग्मेटिज्म की एक सिविलियन डिक्टेटरशिप चल रही है पिछले पता नहीं कितने सालों से, जब से होश हमने संभाले हैं ये चल रही है कि मेहरब का या मोइज़ का प्रैग्मेटिक जो साइड है, pragmatic, calculate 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 calculate, इतना स्ट्रांग चल रहा है कि हम सारे रोंदे गए हैं इसके नीचे। हमारी डिजायर्स, हमारे पैशंस, हमारे ड्रीम्स, कुछ भी मैटर नहीं करता, बिकॉज हर वक्त प्रैग्मेटिज्म ऑन होता है। हर फैसला, हर ख्वाहिश, हर जुस्तजू प्रैग्मेटिज्म की लेयर से होकर गुजरती है। और मिस प्रैग्मेटिज्म बड़ी थी उस किस्म की, उन्होंने बोला कि हाँ मैं लाइक हूँ, क्योंकि लाइक तो मैं हूँ, मेरा I Q one forty six है,
हम्म। अच्छा।
मैंने जी आर ई में वन थर्टी वन स्कोर किया था दस दिन पढ़ने के बाद। मुझे पता है मैं पढ़ाई मैं इन मामलों में बड़ी तगड़ी हूँ, ये गॉड गिफ्टेड है मेरा। और नेचुरली क्योंकि ये चीज़ मेरी अच्छी थी, तगड़ी थी, तो यही चीज़ एम्पावर की गई माशरे के अंदर बढ़ते हुए। क्रिकेट मुझे नहीं खेलनी आती, टेस्टोस्टेरोन में अंदर थी नहीं, तो मैं लड़कों से क्या मुकाबले करती, ना लड़ाइयाँ कर सकती थी, ना क्रिकेट खेल सकती थी। सारे छक्के मारते थे, मुझसे मुश्किल से बॉल स्टॉप होती थी, उसमें मेरा साह निकल जाता था। तो वो बात है भाई, मेरा लाइक मैं बड़ी थी, उधर मैं बड़ी खींच के आगे प्रैग्मेटिक मैं बड़ी थी, मैं हर चीज़ कैलकुलेट कर लिया करती थी, एवेलुएट कर लिया करती थी, एनालाइज कर लिया करती थी। तो मैं इस प्रैग्मेटिज्म ही परवान चढ़ी, बाकी सारी चीज़ें दबती गई। तो हमने बाकी शख्सियात को ऊपर लाना शुरू किया, उनका डायलॉग होना स्टार्ट हुआ, उनकी आपस में एक बातचीत होना स्टार्ट हुई, और यूं फिर हमने पार्लियामेंट को रेजोल्यूशन की तरफ लेके गए। फिर हमने एक जॉइंट हुकूमत बनाई, हमने कहा अब यूनिटी गवर्नमेंट है, अब मिस प्रैग्मेटिज्म की गवर्नमेंट ख़त्म होगी, अब मिस कावासाई आएंगी, अब मिस कावासाई बताएंगी बाकी सबसे पूछ कर कि हमने क्या करना है, और मिस प्रैग्मेटिज्म फिर प्लान बना के देंगी। मिस प्रैग्मेटिज्म के साथ हमने वो किया जो नवाज शरीफ साहब ने अहसन इकबाल साहब के साथ किया, ठीक है। हमने मिस प्रैग्मेटिज्म को अपना अहसन इकबाल और मिफ्ताह इस्माइल बना दिया, फुल पार्लियामान चलाई हमने अंदर, स्पीकर मोइज़ था ऊपर, स्पीकर फिर हमने हटाई, हमने कहा तुम साइड तो ना एक मर्द बिठाए दे अंदर, सारी कुड़ियां ने पार्लियामान च, तो स्पीकर तुम बिठाया जो मुंडा, तो कॉन्सेप्ट यहाँ पे नहीं बन रहा हमारे पास।
पूरा कॉन्स्टिट्यूशन बनाया आपने। हम्म।
तो स्पीकर भी हमने तब्दील किया, तो हमने कहा अब नया स्पीकर हम क्या लाए, तो हमने बोला अब नया स्पीकर हम लाते हैं ये मोइज़ अवान ख्वाजा सरा, जो अपने दुनिया को कम्युनिकेट करना है कि जी मैं ट्रांजिशन कर रही हूँ, मैं दरअसल एक ख्वाजा सरा हूँ, एटसेट्रा एटसेट्रा एटसेट्रा। मेहरब अभी तैयार नहीं हुई थी,
ओके।
मेहरब अभी तैयार नहीं हुई थी। मेहरब ने इनकार कर दिया आने से। मेहरब ने बोला जब तक पार्लियामान नहीं जाएगी मैं नहीं आऊँगी, क्योंकि पार्लियामान में बैठी हुई मिस प्रैग्मेटिज्म, और मिस प्रैग्मेटिज्म में बड़ी प्रैग्मेटिक। मिस प्रैग्मेटिज्म हर चीज़ सीखती है, लर्न करती है। जब तक पार्लियामेंट रिटायर होकर रिजाइन नहीं होगी मैं नहीं आऊँगी।
तैयार हो गई हुई थी वो अंदर। और मेरा काफ़ी ज़्यादा मेरा एक्सपर्ट पर्सनालिटी डिसऑर्डर चल रहा था एक तरह। डिसऑर्डर तो मैं नहीं बोलूँगी बिकॉज मैं ट्रीटमेंट के ऊपर नहीं थी इसके लिए, और इससे डैमेज मुझे कोई नहीं हो रहा था, किसी और को भी डैमेज आज सच नहीं हो रहा था। ये मेरी अपनी शख्सियत का एक जगह से दूसरी जगह पहुंचने का मरहला था, उसमें से ये गुजरना मेरा ज़रूरी था। तो एक दिन मुझे अभी तक, I think this was, if I am not incorrect to assume, this was May 2022 when the parliament fully resigned. और आखिरी दफ़ा मिस प्रैग्मेटिज्म की और मिस कावासाई की एक मुलाकात हुई मुझसे भी, और मुझसे मेहरब से नहीं, मोइज़ से, वो जो भी स्पीकर ऑफ द, वो जो भी एक जो फ्रंट होता है, जिस तरह हम लोग कंप्यूटर में हम लोग नहीं कहते जो विजुअल फॉर्मेट होता है उसके अंदर, और उसके बाद उन्होंने कहा okay ji now we are going, we have we actually have to go, we have to go, क्योंकि अब एक नया फॉर्मेट है।
कैरेक्टर good boy.
मिस प्रैग्मेटिज्म हो गई है बाय बाय, मिस कावासाई भी हो गई है बाय बाय। मिस कावासाई ने बहुत गंद डाला आके उसके बाद यूनिटी गवर्नमेंट में भी, और बोला मैंने ए भी करना है, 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 तो अब वो नहीं हो पाया। फिर फिर Mehrab I, and I like Mehrab, Mehrab is the best. Mehrab मज़े की है क्योंकि मेहरब कैरेक्टर नहीं है,
अच्छा, मेहरब रियल है
मेहरब रियल है। मेहरब मैं,
और मोइज़ जो है वो आर्टिफिशियल था।
मोइज़ बहुत प्यारा था, बहुत अल्लाह का बहुत बहुत प्यारा लड़का था मोइज़, जेन्युइनली तो I love him, I miss him too, I miss him too. बहुत बहुत जिगरा था उसके अंदर।
हारा क्यों है?
हारा नहीं है, हारा तो है नहीं, अज़ल हो गया।
हारा ही तो है।
जहां तक लिखा हुआ था वहां तक पूरा किया है ना उसने, बस ना और कितना खींचे उसे, मगर बस हो गई थी उसकी ना। उसने बोला बस मैं यहाँ तक ही ला सकता हूँ यार, अब और कितनी एक्टिंग करवानी है।
कभी दोबारा जिंदा होगा?
मैंने देखा है, मैंने मैंने सवाल पूछी है खुद से भी ये वाला कि जब बहुत ज़्यादा प्रेशर बन गया था, मैंने कहा अच्छा ओके, अगर एक्टिंग ही करनी है ना, अगर यही चाहिए दोबारा लाएं उसको लेकर गए हम दोबारा, कुछ भी नहीं है, अब बदबू आ रही है, लाश गल गई है अब तो, finished, gone, that format is gone, that psyche is gone, acting is gone.
फातिहा पढ़ गई, finished। Being Being Mehrab, आज भी बैठ के आप मोइज़ की कुछ बातें याद करती हैं और आपको लगता है यार ये बड़ी बड़ी मज़े की चीज़ें थी उससे। अकेले में किसी के चले जाने के बाद भी उसको याद तो किया जा सकता है, इससे तो डिसएग्रीमेंट नहीं हो सकता।
बिल्कुल बिल्कुल हाँ, लेकिन वो तमाम बातें मेरे अंदर भी मौजूद हैं। वो मेरी शख्सियत की अच्छी बातें थी, वो मोइज़ की अच्छी बातें नहीं थी, वो हमारी जॉइंट तशख़्ख़ुस की अच्छी बातें थी। बाकी मोइज़ के मोइज़ होने के लिए मोइज़ का लड़का होना बहुत ज़रूरी था, और मोइज़ का लड़का होने के लिए जो लड़कपन था, जो मर्दानगी थी, वो सारी सीखी हुई थी, वो इनेट कुछ भी नहीं थी। None of it was innate, none of it.
तो मेरे दिमाग में भी ये सवाल था कि जब मैं ट्रांजिशन अब जब कर रही हूँ तो मोइज़ के साथ क्या क्या जा रहा है? क्या वो तमाम चीज़ें जिनको मैं मर्दानगी के साथ जोड़ती हूँ वो जा रही हैं? क्या तमाम चीज़ें जो नेगेटिव है वो जा, क्या जा क्या रहा है? What are we saying goodbye to? Are we saying goodbye to a name? Are we saying goodbye to a personality type? What are we saying? कितना मुश्किल सवाल है ये। मैं तो कहती हूँ सिसजेंडर लोगों को कि आप लोग कभी खुदा शर्फ बख्शता है ख्वाजा सरा होना। मेरे नज़दीक ये चैलेंज भी नहीं है, मेरे नज़दीक ये अजियत भी नहीं है। ये जो मुश्ताक अहमद साहब कहते हैं ना ये बेचारे तो माजूर लोग होते हैं, मेरे नज़दीक ये माजूरी भी नहीं है। Excuse me, I am better than cisgender people, I refuse to accept myself as माजूर। मगर ये सवाल कि मैं खुदाफिज़ किस चीज़ को कह रही हूँ और मैं हरकत आओ जी किसको कह रही हूँ, मैं वेलकम किसको कह रही हूँ, तो ये बड़ा एक पेचीदा सवाल था मेरे लिए। तो जो अच्छी बातें याद आती हैं मोइज़ की एक्टिंग की, मोइज़ की फेकनेस की, वो मुझे नहीं, वो मुझे अच्छी नहीं लगती। I don't like them. I think Moiz बेचारे को बहुत एक्टिंग करनी पड़ी है और उस एक्टिंग के अंदर मोइज़ को बहुत से ऐसे काम करने पड़े जिनका मुझे अब रिग्रेट है, मेहरब को रिग्रेट है। Mehrab would never do that.
डर किस चीज़ से लगता है आपको?
तन्हाई से, तन्हा रह जाने से, लोनलीनेस से नहीं, अलोन होने से। लोनलीनेस मैं एंजॉय करती हूँ।
आपको लगता है कि कभी ऐसा हो जाएगा? थॉट्स आती हैं तो फिर डर किस बात का?
बस डर तो डर है, डर का डर रैशनल थोड़ी होता है, डर तो डर होता है, डर तो मौजूद रहता है किसी ना किसी तरीके से।
Thank you so much.
You are very welcome ji, thank you so much for coming.
Thank you so much.